ऑलराइट, उम्मीद करता हूँ सभी को मेरी आवाज़ पहुँच रही है। प्लीज़ एक बार कंफर्म कर देंगे तो अच्छा रहेगा। मेरी आवाज़ आ रही है क्या सभी को? ओके, बिकॉज आज कोई यहाँ पर चेक करने के लिए मौजूद नहीं है, सो मुझे आपकी मदद की आवश्यकता है। प्लीज़ क्विकली कंफर्म करें अगर आप सभी को मेरी आवाज़ आ रही है तो। ओके, हाँ जी, तो जल्दी से हम क्लास फिर शुरू करेंगे। Okay, so I must be audible, और थोड़ी देर के लिए मुझे फ़ोन ऑन साइलेंट कर लेने दो। All right, thank you so much. तो कोई अगर बीच में दिक्कत होगी तो बता देना, बिकॉज अभी यहाँ मैं चेक नहीं कर पाऊँगा कि मेरी आवाज़ जा रही है कि नहीं, कोई और नहीं है। ठीक है, thank you, thank you so much. Alright, so कल हमने क्या किया था ना, थोड़ा सा डिस्कशन किया था, सी I S I की बात कर रहे थे। आज उसी डिस्कशन को ना हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे, राइट। सो अभी करना क्या है कि कल हमने बेसिक मैंने आपको सी आई डिस्कस किया कि एक्चुअल में सी आई होता क्या है, और अगर आप सी आई को सक्सेसिव परसेंटेज चेंज से रिलेट कर ले गए तो आपका जीवन काफी सरल होने वाला है। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि बस थियरी उतनी ही थी, अभी बहुत कुछ बाकी है। तो मैं शुरुआत करता हूं और आज हम बात करेंगे अभी जो एक टर्म होता है वो होता है सी आई एस I difference. ठीक है, लेकिन सी आई एस I का डिफरेंस का आपने बहुत फार्मूला रट रखा होगा ना कि फार्मूला मुझे पता है कि क्या होता है, दो साल का डिफरेंस का फार्मूला होता है, तीन साल के डिफरेंस का फार्मूला होता है। बट मेरा ऑब्जेक्टिव ये नहीं है अभी। अभी मेरा ऑब्जेक्टिव ये है कि पहले मैं आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है उसको थोड़ा सा कहते हैं ना, उसको मैं क्रॉस करूं, तहस नहस करूं और कुछ और जानकारी मैं आपको दूं। उसके बाद जब इन टॉपिक्स पे आएंगे तो बहुत आसान रहेगा आपके लिए समझना। तो सी आई एस I difference अभी रुक के बताऊंगा, पहले आपको मैं थोड़ा सा कंपाउंड इंटरेस्ट यानी जो सी आई होता है इसके बारे में थोड़ा और बात करेंगे हम। तो ये हो गया आपका कंपाउंड इंटरेस्ट, है ना, जिसको आप हिंदी में क्या बोलते हो, चक्रवृद्धि ब्याज। इसके बारे में थोड़ा देखेंगे, राइट। हिंदी में आप बोलते हो चक्रवृद्धि ब्याज। इसके चक्कर में जो आ जाता है ना वो जीवन भर परेशान ही रहता है। नाम ही इतना खतरनाक है, चक्रवृद्धि ब्याज। तो लोग अपनी पूरी लाइफ में ब्याज से ही परेशान रहते हैं, किस्तें भर भर के जीवन किस्तों में निकल जाता है। हाँ जी, चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इसमें आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, मैं अभी, अभी सिर्फ फॉर्मूला लिखूंगा, ठीक है, और उसके बाद बताऊंगा कि इस फॉर्मूले में कुछ भी नया नहीं है, इसको भूल जाओ। और एक्चुअली अगर नहीं भी भूलोगे तो आप कम से कम इसको रटना नहीं पड़ेगा, आपको ध्यान रहेगा कि यह है क्या। तो देखिए एक इस तरह का फॉर्मूला होता है और ये फॉर्मूला आप पढ़ते हो कि अगर कभी भी हमें प्रिंसिपल यानी मूलधन दिया हो और रेट परसेंट दिया हो, रेट परसेंट का मतलब क्या होता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है, रेट परसेंटेज अगर दिया हो और जो टाइम पीरियड है वो एन ईयर्स है, तो ये क्या कहता है, देखो अगर कहता है कि आपकी कंपाउंडिंग एनुअली है, कंपाउंडिंग अगर एनुअल है, मैं पहले तो समझाऊंगा कंपाउंडिंग का मतलब क्या होता है, और अगर एन ईयर्स का मसला है तो एन ईयर्स के बाद जो आपका अमाउंट होता है यानी जो मिश्र धन होता है वो P into one plus R by hundred की पावर एन होता है। अगर कंपाउंडिंग एनुअल है, टाइम पीरियड आपका एन ईयर्स है और आर क्या है, आर है आपका rate of interest per annum. ये चीजें आपने पढ़ रखी है, सबने पढ़ रखी है क्या रट रखी है? ठीक है, अब मैं आपको पहले ये बताऊंगा कि इसको रटना क्यों नहीं था, क्योंकि इसमें कुछ नया नहीं है, आपको अभी सब कुछ समझ में आ जाएगा। आप मुझे जरा ये बताओ कि अगर मैं आपसे बोल दूं कि रेट परसेंटेज आपका टेन परसेंटेज है और ये भी पर एनम है और आपने कंपाउंडिंग क्या करी है, एनुअल, एनुअल कंपाउंडिंग करी है, और मैं आपको बोल दूं कि नंबर ऑफ ईयर्स है वो मान लिया टू ईयर्स है, ठीक है, तो ये फॉर्मूला आपको क्या बताएगा, ये फॉर्मूला कहेगा कि ये हो जाएगा A is equal to P यानी जो भी प्रिंसिपल है इनटू वन प्लस आर की वैल्यू हो गई दस बटे सौ की पावर दो हुआ, तो क्या ये वैल्यू आपकी हो गई P into one point one का होल स्क्वायर होगा या नहीं होगा? ऐसा ही कुछ होगा ना, amount is equal to P into one point one का होल स्क्वायर, हाँ जी यही होगा। अब मैंने आपको जो कल कंपाउंड इंटरेस्ट का बताया था कि कंपाउंड इंटरेस्ट क्या होता है, जरा उससे इस बात को देखने की कोशिश करो। तो आप कहोगे कोई भी प्रिंसिपल अगर P है तो अगर आपका टेन परसेंट आपका लेट से rate of interest per annum है तो ये सक्सेसिव परसेंटेज इंक्रीज होगा। अगर दो साल का मामला है तो दो बार ऐसा होगा। अगर ये दो बार ऐसा होगा तो मैं आपसे पूछूंगा कि ये प्रिंसिपल क्या हो जाएगा। आप कहोगे पहले स्टेप में वन पॉइंट वन टाइम्स होगा या नहीं होगा? यस। दूसरे स्टेप में वन पॉइंट वन होगा कि नहीं होगा? यस। तो क्या फाइनल वैल्यू वन पॉइंट वन का होल स्क्वायर टाइम्स पी हो जाएगी? यस। तो क्या इसके फॉर्मूले को रटने की कोई आवश्यकता है? नहीं। Getting my point or not? They are just multiplying factor. Yes, actually one plus R by hundred is nothing but multiplying factor. one plus R by hundred is nothing but multiplying factor n number of times. ये मल्टीप्लाइंग फैक्टर ही है। क्लियर और नॉट? सो आपको पहली बात तो यह है कि कुछ भी रटने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है, आपको सिर्फ समझना है। और ये इसलिए समझना है क्योंकि मैं आपको बता रहा हूं कि जीवन कई बार बहुत मुश्किल हो जाता है अगर आप फॉर्मूले रटते हो तो। फॉर्मूला जब आपको रटाएगा तो ये नहीं बताएगा कि ये मल्टीप्लाइंग फैक्टर है। एक्चुअल में आपको समझ में आ गया कि अमाउंट क्या होगा, initial value into multiplying factor. अब अगर आपने सेम रेट इंटरेस्ट लिया है और एन टाइम्स लिया है तो multiplying factor to the power n हो गया, बार बार वही मल्टीप्लाई होता रहता है। It's not difficult, very easy to understand, right. तो आपको कुछ रटना नहीं होता है। रटने में क्या धोखा होता है वो भी मैं आपको अभी समझाऊंगा। अच्छा एक बात ये बताओ, अभी आपने एक चीज और पढ़ा होगा कंपाउंड इंटरेस्ट में, और वो कहता है, वो ऐसा कहता है कि अगर लेट से पहले साल में रेट परसेंट है आर वन परसेंट, फिर अगले साल में रेट परसेंट है आर टू परसेंट, फिर अगले साल में रेट परसेंट है आर थ्री परसेंट, ऐसा भी तो क्वेश्चन हो सकता है। हमें चूंकि पता लग गया है कि भैया ये सक्सेसिव परसेंटेज चेंज है, तो सक्सेसिव परसेंटेज चेंज है तो हम कहेंगे ये हो जाएगा मल्टीप्लाइंग फैक्टर 1, ये हो जाएगा मल्टीप्लाइंग फैक्टर 2, ये हो जाएगा मल्टीप्लाइंग फैक्टर 3। परसेंटेज चेंज है, मल्टीप्लाइंग फैक्टर अलग अलग होंगे। तो अगर P से हम ए की तरफ जा रहे हैं तो कुछ नहीं करना है, P into M F one into M F two into M F three is equal to A। मेरा कहने का मतलब ये है कि let's say I am starting with the value that is 100। आपने कहा कि पहले साल आप 10% का इंटरेस्ट रखना, दूसरे साल आपको 20% का इंटरेस्ट रखना है, और तीसरे साल आपको कितना रखना है इंटरेस्ट, 30% का रखना है। क्लियर? तो हमें पता है कि अगर ये कंपाउंड इंटरेस्ट का क्वेश्चन है तो 10, 20, 30 क्या होगा, सक्सेसिव में आएगा। अच्छा बताओ 10, 20 और 30 का नेट रिजल्ट क्या होता है? हाँ जी, ध्यान रहना चाहिए आपको। 10, 20 और 30, 10, 20 और 30 का नेट रिजल्ट क्या होना चाहिए? ये वैल्यू मैंने आपको बोला था परसेंटेज में कि 10, 20, 30 एक स्टैंडर्ड वैल्यू है, थोड़ा ध्यान रखना। नहीं ध्यान है तो निकालो, और ऐसे निकालो कि दोबारा भूलो मत, क्विकली निकालो। कैसे निकालोगे आप? मैं डायरेक्ट वैल्यू नहीं बताऊंगा, निकाल के बताऊंगा ताकि दिमाग में प्रोसेस भी बैठा रहे। देखो 100 होगा, पहले 30% बढ़ाओगे तो 130 आएगा, फिर 20% इसका बढ़ाओगे तो 26 जुड़ जाएगा, 156 आएगा, और 156 में फिर आप 10% बढ़ाओगे तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, 15.6 आ जाएगी। 56 और 15 कितना होता है, 71, 171.6 आ गया। नेट कितना इंक्रीज हो गया, 71.6% का। हुआ या नहीं हुआ कि ये वैल्यू 71.6% इंक्रीज कर जाएगी? तो क्विकली अगर आपको यहां पर लिखना है तो A will be equal to, जो आपकी A की वैल्यू है, A किसके बराबर होगा, A किसके बराबर होगा, A आपका हो गया, अब यहां पर 10, 20, 30 का नेट हुआ 171.6, मल्टीप्लाइंग फैक्टर हो गया 1.716 टाइम्स प्रिंसिपल, जो भी प्रिंसिपल होगा। क्लियर है नॉट? सो मेरा जो ऑब्जेक्टिव है यहां पर आपको यह समझाना है कि आप फॉर्मूलों से थोड़ा ऊपर उठिए। फॉर्मूले कोई चमत्कार नहीं है, वो अंडरस्टैंडिंग का ही बेसिक रिजल्ट है। कंपाउंड इंटरेस्ट में मल्टीप्लाइंग फैक्टर का बार बार यूज करते हैं, अगर उसको जनरलाइज करेंगे तो आर के टर्म में वैल्यू आ जाएगी। अब इसका जो एक घोर खतरनाक फॉर्मूला होता है जो बहुत जानलेवा है, वो फॉर्मूला मैं आपको लिख के दिखाता हूं। इसी केस का, सेम केस का जो जानलेवा फॉर्मूला है वो ऐसे होता है, P into one plus R one by hundred into one plus R two by hundred. देखिए मेरी सांसें फूल रही हैं इसको लिखते लिखते, और आप एग्जाम में कैसे लगाते हो इन सब चीजों को, ऐसे करके होगा, ठीक है, ऐसे करके फॉर्मूला बनेगा P into one plus R one by hundred into one plus R two by hundred into one plus R three by hundred, और ये चलता जाएगा जितनी बार तुमने किया है। अब मान लिया आर वन वाला दो बार होता तो ये भैया स्क्वायर होगा, ये मान लिया तीन बार है तो इसका क्यूब होगा, ये मान लिया पांच बार है तो इसका पावर फाइव होगा। मेरा कहने का मतलब है why to mug it up, जरूरत है क्या इसकी? नहीं, हमें पता है सक्सेसिव परसेंटेज चेंज है, लिख लेंगे।
हाँ जी, तो हम क्या करेंगे, इसको लिख लेंगे। कोई कह रहा लास्ट में 30 है, आपने परसेंटेज नहीं देखा सर, परसेंटेज में बता चुका हूं कि सक्सेसिव परसेंटेज चेंज में ऑर्डर इंपॉर्टेंट नहीं होता है, ऑर्डर इंपॉर्टेंट नहीं होता है, ये ध्यान रखिएगा। अब देखिए ये तो एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो गई कि आपको फॉर्मूला नहीं रटना है, लेकिन फिर सवाल ये आता है कि वो जो कंपाउंडिंग होती है वो क्या होती है, हाफ ईयरली, ईयरली, वो कैसे समझ पाएंगे, राइट। तो वो आपको समझाता हूं, लेकिन उसके पहले मैं आपसे एक चीज जानना चाहता हूं या समझना चाहता हूं, इसको ध्यान से देखना। जैसे लेट से मैंने कहा कि कंपाउंड इंटरेस्ट का केस है और कंपाउंड इंटरेस्ट में मैंने आपको लेट से ऐसे बोला कि पहले साल का इंटरेस्ट कितना है, 10% है, और दूसरे साल का इंटरेस्ट भी 10% है। तो आपको समझ में आ गया कि ये मतलब है कोई वैल्यू है, प्रिंसिपल है, वो 10% बढ़ गई, फिर से 10% बढ़ गई। That is what is a matter of 2 years में भी एनुअल कंपाउंडिंग का केस है, 2 साल का मसला है, ऐसे ऐसे होगा। अब जरा एक बात बताओ मुझे, यहां पर अगर मैं आपसे पूछूं कि कंपाउंड इंटरेस्ट परसेंटेज के टर्म में कितना है तो कितना होगा? कंपाउंड इंटरेस्ट परसेंटेज के टर्म में होगा 21% ऑफ प्रिंसिपल। क्लियर और नॉट? आप इन दोनों का नेट परसेंटेज निकालो, सक्सेसिव में 10 और 10 मिला के कितना होता है, 21, 20 नहीं होता है, वो होता है CI में, सॉरी SI में। यहां पर कितना होता है, 21% होता है। तो 21% ऑफ प्रिंसिपल। आप कंपाउंड इंटरेस्ट को परसेंटेज के टर्म में देखना शुरू कर दो, जीवन बड़ा आसान हो जाएगा। मैं आपको अभी आगे बताऊंगा कैसे। जैसे मैंने आपसे लेट से बोला कि आपको मैंने ऐसे वैल्यू दिया, ती, तीन वैल्यूज दी मैंने आपको, 10% और 20% और 30%। ये तीन मैंने कहा रेट ऑफ इंटरेस्ट ने कंसेक्यूटिव ईयर्स में, अलग अलग ईयर्स में ऐसे रेट ऑफ इंटरेस्ट ने 3 सालों में। मैं यहां से बोलूं कि CI कितना होगा, तो आप CI को ऐसे बोलना शुरू करो कि इसका नेट आता है 71.6%, तो इसका जो कंपाउंड इंटरेस्ट हो गया वो हो गया 71.6% ऑफ प्रिंसिपल। क्लियर है या नहीं क्लियर है? सभी को समझ में आ गया? तो एक चीज मैं आपसे चाह रहा हूं कि SI और CI को आप परसेंटेज के टर्म्स में देखना शुरू करिए, क्योंकि जब आप ये समझ गए कि ये कुछ भी नहीं है, सक्सेसिव परसेंटेज चेंज है, तो आप क्यों ना हम CI में परसेंटेज के टर्म्स में बात करें। आप कहोगे इसको बात करने का फायदा क्या है? इसका फायदा यह है, इसका फायदा यह है कि जैसे ही मैं आपसे पूछूंगा कि मुझे CI माइनस SI निकालना है 2 इयर्स का, लेट्स से एनुअल कंपाउंडिंग का केस है और रेट परसेंटेज है 10% पर एनम, ठीक है, आप क्विकली कहोगे कि 2 साल का मसला है तो आपका SI कितना हो गया, 20% हो गया, आपका CI कितना हो गया, आपका CI 21% हो गया। तो अगर मैं SI minus CI, sorry I am saying CI minus SI मुझे निकालना है, तो CI minus SI कितना हो गया, 1% हो गया कि नहीं? Yes. So can I get CI minus SI in terms of percentage? Yes, that's the benefit. That's the benefit कि अगर मैं CI को परसेंटेज के टर्म में देखने लगूं, मैं SI को परसेंटेज के टर्म में देखने लगूं, तो मैं उनका अंतर भी परसेंटेज के टर्म में ही निकालूंगा, क्योंकि ये 20% क्या होता है प्रिंसिपल का, ये CI क्या है 21% प्रिंसिपल का, बेस सेम है, डिफरेंस सीधा निकाल सकते हैं 1%। मैं अभी इस पे भी आऊंगा कि इसको जल्दी कैसे लिख सकते हैं, कुछ स्टैंडर्ड डिफरेंसेस हैं जिनका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपसे कहा कि 10% आप ले लो रेट परसेंट और वो भी पर एनम ले लो, ठीक है। टाइम पीरियड मैंने आपको दे दिया कि मान लिया तीन थ्री इयर्स का है, राइट। और मैं आपसे परसेंटेज के टर्म में पूछता हूं कि बताओ मुझे C I minus S I क्या होगा थ्री इयर्स का। तो थ्री इयर्स का C I minus S I अगर आपको निकालना है तो आपको पता है कि टेन परसेंट अगर तीन बार लेते हैं, बहुत ही वेल नोन आस्क क्वेश्चन है, दस परसेंट तीन बार अगर आप इंक्रीज करते हो तो वो thirty three point one percent से इंक्रीज होती है। ये हो गई सी आई। सी आई को परसेंटेज के टर्म में अगर आप देखोगे तो it is nothing but thirty three point one percent. Then मैं कहूंगा SI, आप कहोगे तीन बार का SI कितना होगा तीन साल का, थर्टी परसेंट होगा। तो इसका अंतर कितना हो गया, इसका अंतर हो गया थ्री पॉइंट वन परसेंट। हुआ या नहीं हुआ? So you can quickly write the difference in terms of percentage, right. Formula भी होता है इसका, अभी उस पर भी बात करेंगे, परेशान मत हो, बट ऐसे हम देख सकते हैं। तो हम C I minus S I लिख देते हैं। पर आपको पता है कि इतना सब कुछ सिखाने के बाद अगर मैं आपको फॉर्मूला भी लिख के दे दूं अभी कि CI और SI के डिफरेंस का फॉर्मूला ये होता है, और मैं एक सवाल बना दूं, मैं गारंटी ले रहा हूं कि आप गलत हो जाओगे, राइट। क्योंकि वो क्वेश्चन फंडामेंटल पे बेस्ड होगा और आप तुरंत ही वहां ढेर हो जाओगे, इमीडिएटली ढेर हो जाओगे, क्योंकि आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो आप ईयर में अंडरस्टैंडिंग बिल्ड करते हो कि एक साल, दो साल, तीन साल। लेकिन जब हाफ ईयरली कंपाउंडिंग हुई, क्वार्टरली कंपाउंडिंग हुई, तो वहां पर ये CI और SI के डिफरेंसेस किस तरीके से चेंज होते हैं ना, ये समझना चाहिए पहले आपको, आना चाहिए समझ में। और ये समझ में कब आएगा, जब आप CI और SI, CI को समझने के लिए पहले, सबसे पहले जो आपको आता है ना कम, आ, क्या कहते हैं, जो फॉर्मूले आते हैं उनको थोड़ी देर के लिए मेरे और आपके बीच में मत आने दीजिए, राइट। मैं फिर से बोल रहा हूं, मैं आपसे एक विनती कर रहा हूं अभी कि अगले हाफ एन आवर जो भी मैं करूंगा इसमें आपका जो अपना पुराना ज्ञान है CI का, उसको बिल्कुल भी रेफर मत करना, क्योंकि जैसे उसको रेफर करोगे आपको तकलीफ होने लगेगी। आप बस मेरी बात सुनो और समझने की कोशिश करो, ठीक है, ट्राई टू अंडरस्टैंड। अच्छा, परसेंटेज स्ट्रक्चर में और CI में क्या फर्क है मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। देखो दस परसेंट मैंने कहा कि ये इंक्रीज हुआ, राइट, परसेंटेज में लेट से मैंने कहा कोई मेरे पास नंबर है वो टेन परसेंट से बढ़ गया, ठीक है। फिर आपने कहा कि उस बढ़े हुए नंबर को आपने क्या किया, टेन परसेंट से बढ़ा दिया फिर से, राइट। We know that यहां पर जो नेट परसेंटेज इंक्रीज है वो इक्कीस परसेंटेज है। जब हम परसेंटेज की बात करते हैं तो क्या हम बात करते हैं टाइम पीरियड की? नहीं, वो होता है कि इमीडिएट चेंज। जैसे मैंने कहा किसी नंबर को हमने दस परसेंट से बढ़ा दिया तो हम ये सवाल नहीं पूछते हैं कि अच्छा तुमने क्वार्टरली बढ़ाया है, अच्छा तुमने हाफ ईयरली बढ़ाया कि तुमने एनुअली बढ़ाया, ऐसा सवाल करोगे क्या? नहीं, क्योंकि परसेंटेज किसी नंबर को बढ़ा रहे हो तो वो इमीडिएट है, उसमें टाइम पीरियड मेरे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। मेरे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि अच्छा बढ़ा के दोबारा फिर से बढ़ाया है, सक्सेसिव है या नहीं है, बट वहां टाइम पीरियड का रोल नहीं होता है। लेकिन जैसे ही हम इसको कन्वर्ट करते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट में, देखो क्या मेजर डिफरेंस आया। स्ट्रक्चर यही है, स्ट्रक्चर में कोई चेंज नहीं है कि एक वैल्यू है उसको हम प्रिंसिपल का नाम देते हैं, वो दस परसेंट से बढ़ जाता है, एक वैल्यू है वो भी दस परसेंट से बढ़ जाती है। बट यहां हमारा इंटरेस्ट हो जाता है कि भाई ब्याज जो तुम लगा रहे हो चक्रवृद्धि, उसमें एक टाइम का रोल भी आता है कि ये बढ़ोतरी कितने टाइम में हो रही है, इंपॉर्टेंट है या नहीं है। आप लेट से मुझसे लोन लेने आए और मैंने आपको कहा कि लो मैं एक लाख रुपए का तुम्हें इमीडिएट लोन दे रहा हूं और दस परसेंट का इंटरेस्ट लगाऊंगा, आप पूछोगे ना कि 10% का इंटरेस्ट कैसा है भैया, मंथली है, क्वार्टरली है, हाफ ईयरली है कि एनुअली है? गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? तो यहां टाइम का रोल है, क्योंकि जो टाइम पीरियड होगा वो डिसाइड करेगा ना कि कितना इंटरेस्ट होगा। दैट इज वाई जैसे ही हम सीआई में मूव करते हैं, सीआई में परसेंटेज स्ट्रक्चर से और इसमें आने में फर्क सिर्फ इतना आता है कि there is a certain time attached for this increase. Maybe increase 6 महीने में हो रहा हो, एक साल में हो रहा हो, या कुछ दिनों में हो रहा हो, वी डू नॉट नो। तो जो कंपाउंडिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो कॉन्सेप्ट इसी से रिलेटेड है कि उस चेंज को डिफाइन करना कि भाई ये चेंज एक साल में हो रहा है कि दो साल में हो रहा है कि तीन साल में हो रहा है कि चार साल में हो रहा है, kind of that. That will be simply helping us out in understanding CI in a better way. अब एक बात मैं समझा रहा हूं, इसको ध्यान से देखना। मैं यहां से यहां जो ट्रांसफॉर्मेशन है, यहां से यहां जो ट्रांसफॉर्मेशन है, मैं ऐसे आपको समझाता हूं कि मैं इसको अभी ईयर का नाम नहीं दूंगा, मैं इसको नाम दे रहा हूं फर्स्ट साइकिल। ध्यान देना, फर्स्ट साइकिल। मैं ये कह रहा हूं कि परसेंटेज में जो एक इंक्रीज था, जब हम इसको यहां लेके आएंगे सीआई में, जहां पर वो पहला चेंज कंप्लीट हो जाएगा उसको हम बोलेंगे कि एक साइकिल कंप्लीट होगी। अभी उस साइकिल का टाइम पीरियड मैंने डिफाइन नहीं किया है। यहां मैं क्या बोलूंगा कि यहां पर सेकंड साइकिल कंप्लीट हो गई। Clear? So just understand the word cycle, do not confuse with year, half yearly, anything, just forget everything. मैंने क्या बोला कि फर्स्ट साइकिल का मतलब पहला 10% इंक्रीज या पहला परसेंटेज इंक्रीज, दूसरा साइकिल का मतलब दूसरा percentage increase. So when I say there are two cycles, इसका मतलब क्या हो गया कि सक्सेसिव परसेंटेज चेंज लगा है कितनी बार? दो बार, यानी it is equivalent to percentage change of two rate percent, 10% 10%, like that. Clear है कि नहीं है? तो ये फर्स्ट साइकिल सेकंड साइकिल आपको समझ में आया। अभी मैंने इसको टाइम का नाम नहीं दिया है। कितने लोगों को ये बात समझ में आ गई कि पहला चेंज, दूसरा change, first cycle, second cycle, ये समझ गए। अगर मैं एक और लगा दूं ऐसे ही कि तीसरा परसेंटेज चेंज होगा सक्सेसिव, तो वो हो गया आपका थर्ड साइकिल। किताबों में साइकिल शब्दों से चीजें नहीं समझाई गई हैं, तो वहां आप फंस जाते हो because you don't have the clarity. तो अगर मैंने एक परसेंटेज चेंज यहां पर लिखा तो क्या ये थर्ड साइकिल हो गया? से यस, थर्ड साइकिल हो गया। तो हर एक परसेंटेज चेंज जहां कंप्लीट हो रहा है वो हम बोल रहे हैं साइकिल। अब इस साइकिल को मैं समराइज करता हूं और आपको कंपाउंडिंग तुरंत समझ में आ जाएगी, कुछ बचेगा ही नहीं सवाल में, और कंपाउंडिंग से ज्यादा भी बहुत कुछ समझ जाओगे। मैं ये कह रहा हूं आपके दिस इज ए प्रिंसिपल, और लेट्स से कि ये आर परसेंट से इंक्रीज हुआ, फिर से आर परसेंट से इंक्रीज हुआ, और फिर से ये आपका आर परसेंट से इंक्रीज हुआ, तीन लिखा हुआ है मैंने, एंड सो ऑन कर सकता हूं मैं। I am saying this is the first cycle, this is the second cycle, right, and this is the third cycle, लिख दिया मैंने आपको, एंड सो ऑन, चलने दो ऐसे ही। अब देखो जो भी एक साइकिल है उस साइकिल की लेंथ कितनी है, राइट। यहां पर जो भी साइकिल्स लिखे हैं, this cycle length can be anything. यही जो साइकिल का जो ड्यूरेशन है, मैं लिख रहा हूं साइकिल ड्यूरेशन, अगर आपका हो जाता है let's say, let's say one year, one year का मतलब समझ रहे हो आप, आप ये कह रहे हो कि ये जो चेंज है आर परसेंट का वो एक साल में होगा। अगर ये चेंज एक साल में हो रहा है, साइकिल ड्यूरेशन आपका एक साल का है, तो आप इसको बोलोगे एनुअल कंपाउंडिंग। कितने लोग बोलोगे किसको हम बोलेंगे एनुअल कंपाउंडिंग? सही है, समझना। अगर जो सक्सेसिव लग रहा है वो एनुअली लग रहा है, यानी जो ब्याज का अमाउंट है वो आप एक साल के बाद प्रिंसिपल में ऐड करके नया प्रिंसिपल निकालते हो, फिर उस पर अगले साल का ब्याज निकालते हो। तो अगर ये पीरियड एक साल का है, यानी ये आर परसेंट का चेंज होने में अगर एक साल लगता है, right, so we simply say it is annual compounding, right. अगर यही साइकिल आपका, लेट से यही साइकिल ड्यूरेशन आपका सिक्स मंथ्स का हो जाए, मतलब जो चेंज, जो हम ब्याज का अमाउंट है वो हम ऐड कर देंगे प्रिंसिपल में एवरी सिक्स मंथ, तो हम कहते हैं कि भैया ये हाफ ईयरली कंपाउंडिंग। यानी समझ रहे हो परसेंटेज, परसेंटेज से यहां डिफरेंस क्या आ रहा है कि यहां एक टाइम कंपोनेंट आ जाता है। जब हम मनी मैटर्स की बात करते हैं तो टाइम कंपोनेंट इंपॉर्टेंट हो जाता है, उसके हिसाब से ही हमने इसको डिफाइन कर रखा है कि भैया हाफ ईयरली कंपाउंडिंग का मतलब ये हो गया कि हर छह महीने में आपको ब्याज क्या करना है, जोड़ देना है। तो वहां पर साइकिल लेंथ कितनी होती है, छह महीने की होती है। फिर एक होता है क्वार्टरली कंपाउंडिंग, राइट। हिंदी में लोग इसको ज्यादा अच्छा समझते हैं जब मैं उनको समझाता हूं कि एक साल तो होता है पूरा, ठीक है, ये होता है आधा, और एक होता है क्वार्टर, ठीक है, तब समझ जाते हैं वो, वरना उनको क्वार्टर भी समझाना पड़ता है कि भैया क्वार्टर का मतलब होता है तीन महीने, ठीक है। लेकिन जैसे उनको बोलो क्वार्टर तुरंत समझ जाते हैं, इतने समझदार लोग हैं, ठीक है। तो ये है आपका जिसको बोलते हैं थ्री मंथ्स। थ्री मंथ्स में अगर आपका साइकिल ड्यूरेशन है आपका, तो इसको बोलते हैं क्वार्टरली कंपाउंडिंग। क्वार्टरली कंपाउंडिंग। हिंदी के जो बच्चे हैं उन्हें डरने की आवश्यकता नहीं है। एनुअल आपका कितना हो गया भैया, शायद इसको बोलेंगे वार्षिक, हाफ ईयरली अर्धवार्षिक, क्वार्टरली को क्या बोलेंगे, ठीक है, इतना तो समझ लोगे यार आप लोग, ठीक है। एक छह तीन। अब देखो यहां पर क्या है कि अगर यही साइकिल आपकी एक महीने की हो गई तो क्या आप इसको मंथली कंपाउंडिंग बोल सकते हो? यस, हर महीना कर रहे हो आप, तो ये मंथली कंपाउंडिंग हो गई। तिमाही, बिल्कुल क्वार्टरली आपका हो गया, तिमाही, ये छमाही और ये वार्षिक, हिंदी वाले ऐसे लिख लें, ठीक है। अब देखो मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूं कि अब आप इस पे डिपेंडेंट नहीं हो कि आपकी जो कंपाउंडिंग है वो ये स्टैंडर्ड कंपाउंडिंग है या नहीं है। मैं आपसे लेट से एक सवाल पूछूं कि एक साल को आपने चार बराबर टुकड़ों में ना बांट के तीन बराबर टुकड़ों में बांटा और कंपाउंडिंग करी, ठीक है। आप बताओ मुझे कि आपने कंपाउंडिंग करी एवरी फोर मंथ्स, अगर आपने कंपाउंडिंग करी एवरी फोर मंथ्स तो क्या कोई दिक्कत है भाई? क्या कोई दिक्कत है? नहीं। आपको पता लग गया कि आपकी एक साइकिल चार महीने की, एक साल में तीन साइकिल्स होंगी। क्लियर है या नहीं है? Tell me is it clear और नॉट?
अगर मैं कहूं कि मैंने कंपाउंडिंग करी चार महीने में, हर चार महीने में, सो will you से कि एक साल में तीन बार ऐसा होगा, तीन परसेंटेज इंक्रीज होंगे? यस। अब इस साल एग्जाम में कई लोगों को सवाल मिल गया कि भैया आठ महीने बाद कंपाउंडिंग हो रही है। प्रॉब्लम यही है ना कि जो किताबें तुम पढ़ते हो वहां पर चीजें समझाई नहीं जाती हैं। आठ महीने में अगर कंपाउंडिंग हो रही है लेट से, तो किताबें तो केवल यही पढ़ाती हैं एक छह तीन, और आप डर जाते हो कि अब क्या करें, अब कैसे होगा। आठ महीने कंपाउंडिंग हो गई तो कौन सा कमाल हो गया यार। आप देख लो कि अच्छा चलो मान लिया उन्होंने दो साल की बात करी है, तो दो साल में क्या होगा, आठ महीने का तीन स्लॉट बनेगा तो तीन बार इंक्रीज होगा। क्लियर है या नहीं? आठ महीने का तीन स्लॉट बनेगा तो तीन बार इंक्रीज होगा। अब एक दूसरा एस्पेक्ट भी है जो कि जो परसेंटेज चेंज है। चलो ठीक है, कुछ लोग करें फाइव मंथली है तो डर क्यों रहे हो, अब तो सब बता दिया। पांच महीने का होगा तो हर पांच महीने पे बढ़ा देना भाई, डर क्यों रहे हो? सवाल होंगे सब समझाऊंगा। अभी मैं आपको समझा रहा हूं, क्लैरिटी ले लो कि व्हाट इज कंपाउंडिंग। कंपाउंडिंग का मतलब कितने टाइम पीरियड के बाद तुम ब्याज को उठा के प्रिंसिपल में जोड़ देते हो, यानी वो सक्सेसिव का साइकिल लेंथ कितना है। अगर आप साइकिल के सेंस में अंडरस्टैंड करते हो देन आपको कोई दिक्कत नहीं होगा कि परसेंटेज में ये साइकिल हो गया, आप साइकिल लेंथ कितना है उससे कंपाउंडिंग डिसाइड हो जाती है। Now let me give you some situations and just understand, और आपको कितनी क्लैरिटी मिलने वाली है। देखो एक पहला सवाल देखो, मैं सवाल लिख रहा हूं, ध्यान देना। मैंने आपसे कहा कि लेट से मेरे पास है एनुअल कंपाउंडिंग, ध्यान से देखना, एनुअल कंपाउंडिंग, राइट। या ऐसा करते हैं, इसको हम लिखते हैं कंपाउंडिंग, ऐसे मैंने लिखा कंपाउंडिंग, ऑल राइट। और मैं आपके सामने यहां लिख रहा हूं कि ये क्या है। देखो यहां पर मैंने लिखा एनुअल, राइट, यहां पर मैंने आपके सामने लिखा हाफ ईयरली यानी सिक्स मंथ वाला, यहां पर मैंने आपके सामने लिखा क्वार्टरली, ठीक है, यहां आपको मैंने लिखा कि फोर मंथ्स, यहां मैंने आपके सामने लिखा लेट से एट मंथ्स, मतलब ये आपकी साइकिल लेंथ है सिंपली। एनुअल मतलब एक साल, हाफ ईयरली ये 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 ऐसे करके। और देखना ध्यान से मैं यहां पर क्या लिख रहा हूं आपका कि जो रेट है आपका, रेट परसेंट को बहुत ध्यान से और इत्मीनान से देखना। रेट परसेंट मान लिया आपको मैंने दे दिया है 24% per annum for your understanding, और जो टाइम पीरियड है मेरा वो दिया हुआ है आपका two years, right. Let's say मैं कहता हूं कि आपका जो प्रिंसिपल है वो प्रिंसिपल आपका है टेन थाउजेंड। क्वेश्चन समझ लेना, सारा लॉजिक कहीं क्लियर हो जाएगा आपका। दस हजार रुपए आपके पास प्रिंसिपल है, मैंने बोला कि रेट परसेंट है चौबीस परसेंट पर एनम, एक साल का रेट इंटरेस्ट है चौबीस परसेंट, और जो आपका टाइम पीरियड है वो कितना है, दो साल। और यहां पर आपको सब केस में मुझे बताना है कि जो अमाउंट होगा वो क्या होगा, जो अमाउंट होगा वो क्या होगा, ये आपको लिख के बताना है। बहुत इत्मीनान और ध्यान से समझना है आपको।
जैसे ही आपने कहा एनुअल कंपाउंडिंग है, एनुअल कंपाउंडिंग है, एनुअल कंपाउंडिंग में आप कहोगे कि भाई दो साल का टाइम पीरियड है, दो साल के टाइम पीरियड को अगर एक साल में मुझे ब्याज में बढ़ोतरी करनी है तो ये दो टुकड़ों में ऐसे ब्रेक हो जाएगा, दो साइकिल्स बनेंगी। और यहां पर जो रेट इंटरेस्ट है वो 24% पर एनम है, तो यहां क्या आएगा 24%, यहां क्या आएगा 24%। क्लियर है कि नहीं है? क्लियर और नॉट? तो अगर मुझे यहां पर वैल्यू लिखनी है तो आप कहोगे कि ये होगा 10,000। अभी मैं केवल एक्सप्रेशन लिख रहा हूं, अभी कैलकुलेशन पे फोकस नहीं है, अंडरस्टैंडिंग लो बस। और 1.24 का होल स्क्वायर आ जाएगा। क्या सभी को क्लियर है कि एनुअल कंपाउंडिंग के केस में जो वैल्यू मैंने लिखी है amount will be equal to 10,000 यानी प्रिंसिपल इंटू 24% का इंक्रीज दो बार। तो वो या तो आप सीधे परसेंटेज से निकाल लो फाइनल वैल्यू। मेरा अभी ये टारगेट है कि ये लिखोगे कैसे बिना फॉर्मूले के। क्या आप लिख पा रहे हो कि 10,000 गुणे 1.24 का होल स्क्वायर? ठीक है, क्लियर है। फिर आपने कहा नहीं नहीं हाफ ईयरली कंपाउंडिंग हो गई। अच्छा हाफ ईयरली कंपाउंडिंग हो गई तो ये T is equal to two years में अगर आप इसको सिक्स मंथ्स की साइकिल में ब्रेक करोगे तो कितनी साइकिल्स बन जाएंगी जरा बताओ। सिक्स मंथ्स की कितनी साइकिल बनेंगी दो साल में? दो साल में अगर आप सिक्स मंथ्स की साइकिल बनाओगे then you will get four cycles. Clear और नॉट? क्या आपको चार साइकिल मिलेंगी? से यस, से यस कि आपको चार साइकिल्स ऐसे मिलेंगी, वन टू थ्री फोर। भाई दो साल का मसला है, छह महीने का आपका साइकिल पीरियड है तो फोर साइकिल हो गई, सक्सेसिव परसेंटेज ऐसे लगेगा। अच्छा अब मैं एक वैल्यू लिख रहा हूं और आपको बताना है कि ये वैल्यू सही है या गलत है। अगर मैंने इसको ऐसे उठा के लिख दिया क्योंकि चार साइकिल है तो पावर में फोर आ गया, तो आप सभी को समझ में आ रहा है कि हाफ ईयरली कंपाउंडिंग में वैल्यू ऐसी हो जाएगी। कितने लोगों को समझ में आ रहा है? राइट, कितने लोगों को समझ में आ रहा है? यस लिखो, जितने लोगों को भी समझ में आ रहा है सब लोग लिखो यस यस यस, समझ में आ गया, समझ में आ गया, समझ में आ गया। ठीक है, हाफ ईयरली कंपाउंडिंग में जो अमाउंट होगा वो होगा दस हजार इंटू वन पॉइंट टू फोर की पावर फोर। क्लियर? जितने लोगों को समझ में आ गया है, मैं आप लोगों से क्षमा मांगता हूं कि मैंने आपको इस साल का पहला धोखा दिया है और आप उस धोखे में आ गए। भाई ऐसे कैसे हो जाएगा? That's wrong, that's not right. गलती हुई है ना आपसे, मैं चाह रहा था कि आप धोखा करो ताकि मैं आपको समझाऊं और आप दोबारा मत भूलो। तो ये नए साल का पहला धोखा, ये आपके लिए गिफ्ट था। देखिए जी, जो 24% का इंटरेस्ट है ना, ये पर एनम है। तो अगर आपकी साइकिल लेंथ ही सिक्स मंथ्स की है तो आप पहले देखो सिक्स मंथ्स का इंटरेस्ट क्या होगा। तो आप कहोगे सिक्स मंथ्स का जो इंटरेस्ट है यहां से अगर मैं निकालूंगा तो वो 12% ही आएगा, और ये 12% होगा चार बार, 12% चार बार, तो यहां वैल्यू आएगी आपकी 1.12 की पावर 4। इंटरेस्ट को भी तो एडजस्ट करना पड़ेगा ना सर। हाँ जी, 24% तो पूरे साल का इंटरेस्ट है, तो हमारा अगर छह महीने का मसला है, छह महीने की साइकिल है, तो छह महीने का इंटरेस्ट तो 12% ही होगा, तो ये 12% चार बार होगा। देखो मैं क्या कर रहा हूं पता है आपको, फॉर्मूला रटाने के बजाय मैं पूरी ऐसी अंडरस्टैंडिंग दे रहा हूं कि आपके पास गलत होने की कोई गुंजाइश नहीं है। तुम गलत करके तो दिखाओ, ये नए साल का चैलेंज है मेरा आपको, करके दिखाओ गलत। Half yearly compounding, annual compounding, इसके बाद हिम्मत है तो करके दिखाना, होगी नहीं गलती, बिकॉज अब आप समझ रहे हो। वहां तो पता नहीं क्या था, R by N to the power N, oh my God. हाँ जी, so we have to take interest for one cycle, और यहां पर इंटरेस्ट कितना है, 12%। हाँ जी, क्वार्टरली कंपाउंडिंग में आ गए। अच्छा, क्वार्टरली कंपाउंडिंग में बताओ क्या होगा। आप कहोगे कि हर तीन महीने में, हर तीन महीने में आप क्या कर रहे हो, आप इसको चेंज कर रहे हो। मैं पूछूंगा कितनी साइकिल्स बनेंगी, आप कहोगे 1 2 3 4 5 6 7 8, बनेगी नहीं? ये कितने क्वार्टर होते हैं दो साल में, ऐसा सवाल पूछना, दो साल में कितने क्वार्टर होते हैं, 8 क्वार्टर्स होते हैं भाई, तो 8 हो जाएगा। लेकिन अब क्वेश्चन ये है कि इस इंटरेस्ट का क्या करें। आप कहोगे 24% तो एक साल का है, और अगर आपने क्वार्टरली कंपाउंडिंग करी तो उस एक साइकिल यानी 3 महीने का जो इंटरेस्ट होगा वो होगा 24/4, यानी कितना हुआ, 6% हुआ या 8% हुआ। क्वार्टर 4 होते हैं, 4 से डिवाइड करोगे ना कि 3 से, तो 4 से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, 0.8 कैसे, कैसे आ रहा है, 1.06 आएगा। ऐसी गलती ना करो। देखो यहाँ क्वार्टर में लोग क्लियर नहीं, गड़बड़ी लोग क्यों कैसे करते हैं ना, देखो क्वार्टर का मतलब क्या होता है, देर आर एक सर्कल में कितने क्वार्टर होते हैं, 4 होते हैं ना, ऐसे समझो ना भाई, वरना फिर मैं वो दारू वाला क्वार्टर समझाऊंगा आपको तो आपको अच्छा नहीं लगेगा, आपको लगेगा क्लास में ऐसी बातें की जा रही हैं। तो एक सर्कल के ये क्वार्टर्स कहलाते हैं 4, तो 24 को जब 4 टुकड़ों में बांटोगे ना तो 6% ही आता है। हाँ जी, तो ये जो इंटरेस्ट होगा ये 1.06 होगा, और नंबर ऑफ साइकिल्स कितनी हो गई, 8 हो गई, तो ये हो गया आपका 1.06 की पावर 8, और यहां वैल्यू आपकी कितनी हो गई, 10,000। ठीक है, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, समझ में आ रहा है? हाँ जी, आगे बढ़ो। 4 महीने की कंपाउंडिंग भैया, चार, ये देखो 4 मंथ्स का मतलब क्या है, एवरी 4 मंथ्स कंपाउंडिंग अगर आपकी एवरी 4 मंथ्स हो रही है तो आपसे पहले तो मैं पूछूंगा कि बताओ रेट परसेंटेज कितना है। आप कहोगे 24% पूरे साल का है, इसको 3 पार्ट में तोड़ दो, 4 महीने के 3 स्लॉट्स बनेंगे एक साल में, 3 पार्ट में अगर तोड़ोगे तो एक स्लॉट को मिलेगा 8%, और टोटल स्लॉट कितने होंगे, 6, 3 एक साल में, 3 अगले साल में, 6। तो ये बनेगा आपका ten thousand, ten thousand into one point zero six या जीरो एट, यहां आ जाएगा one point zero eight, one point zero eight की पावर कितने हो गए आपके, तीन दूनी छह। बना कि नहीं बना? हाँ जी, क्लियर हुआ। अब आपने कहा कि नहीं नहीं कंपाउंडिंग तो हमें करनी है 8 महीने में, ठीक है। अब ये जो केस है ना, इसको मैं अभी यहां पर आपको बहुत अच्छे समझाऊंगा और क्लैरिटी मिलेगा। अगर 8 महीने में आप कंपाउंडिंग कर रहे हो तो 2 साल के पीरियड कितने पार्ट में ब्रेक हो जाएगा, 24 महीने होते हैं 2 साल में, 3 पार्ट में ब्रेक हो जाएगा, यानी 3 साइकिल्स बनी, और एक साइकिल का इंटरेस्ट रेट कितना है, आप कहोगे देखो 24% जो इंटरेस्ट है वो पूरे साल का है, पूरे साल का है। और आठ महीने की अगर मैं बात करूंगा, आप ध्यान से देखना है, बहुत इंटरेस्टिंग है। आठ महीने का पीरियड जो है ये पूरे साल का कितना है? क्या ये आपका दो तिहाई है? यस, ये दो तिहाई है या नहीं है? देखो आठ महीना, आठ महीना क्या हुआ? दो तिहाई हुआ। हाँ जी, दो तिहाई करो तो कितना बनेगा आपका? आठ। तो इंटरेस्ट भी निकलेगा दो तिहाई चौबीस का। दो तिहाई चौबीस का कितना हुआ? सोलह परसेंट हुआ या नहीं हुआ? सोलह परसेंट हुआ। सो अब आप कहोगे यहां बनेगा सोलह परसेंट, तो ये वैल्यू आपकी कितनी हो गई? Ten thousand into one point one six, कितनी साइकिल्स हैं? थ्री। करेक्ट या इनकरेक्ट? हाँ जी बोलिए, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अब प्रॉब्लम क्या थी कि अभी जब आप अट्ठारह के एग्जाम में गए थे, तो अट्ठारह के एग्जाम में आपने जो फॉर्मूले रटे वो इसके रटे। वर्स्ट केस में आपने मंथली का रट लिया होगा, वो भी लिख लो कि अगर आपने एवरी मंथ किया है कंपाउंडिंग, मंथली वाला केस भी क्यों छोड़ दे रहे हो? तो आप कहोगे यहां पर टेन थाउजेंड है, यहां पर टेन थाउजेंड है, इनटू इनटू अगर आपने लेट से मंथली कंपाउंडिंग की तो एक साल में बारह महीने हुए, इंटरेस्ट कितना है? चौबीस परसेंट है, एक महीने का इंटरेस्ट कितना हुआ? दो परसेंट हुआ, दो परसेंट हुआ तो वन पॉइंट जीरो टू की पावर, दो साल में कितने महीने हुए? चौबीस, तो पावर लगा दो चौबीस। क्लियर है या नहीं क्लियर है? क्या सभी को एक बात समझ में आया? टेल मी यस और नो व्हाट एवर। हाँ जी क्लियर, ठीक है। सो, मैं आपको अभी ये समझा रहा हूं कि आपको ये अंडरस्टैंड करना है पहले तो कि कंपाउंडिंग प्रोसेस क्या है। किसी भी किताब में कंपाउंडिंग प्रोसेस पे क्लैरिटी नहीं दी है। मैं किताबों की बुराई नहीं कर रहा हूं, बहुत अच्छी अच्छी किताबें हैं, बट क्या ये क्लैरिटी वहां दी गई? नहीं, राइट? कि आप अपने आप कंपाउंडिंग का एक्सप्रेशन लिख पाओ, नहीं, क्योंकि उसको परसेंटेज से रिलेट करके प्रॉपरली नहीं समझाया गया। गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? वो नहीं समझाया गया आपको प्रॉपरली। अब देखिए कई लोग सवाल कर रहे हैं कि अगर एक साल का पीरियड होता तो क्या करते हैं। देखिए वो क्या है कि जो फ्रैक्शनल केसेस हैं वो मैं अलग से डील करूंगा, क्योंकि मुझे पता है वो भी आपको बहुत परेशान करते हैं। तो जहां पर number of years complete cycles नहीं बनेंगी, मे बी कहीं हाफ साइकिल ही बन रही है, कोई चैलेंज नहीं, पहले ये तो समझो, ये समझो, वो भी समझा दूंगा आने वाली क्लासेस में, ठीक है। ये समझ जाओगे तो उसमें भी कुछ नहीं है। अब मैं इसको फिर से रिपीट कर रहा हूं, तो देखिए क्या होता है, एक प्रॉब्लम मैं इसलिए समझाना चाह रहा हूं, मैं चाहता हूं आप लोगों को उड़ना सिखाना चाहता हूं। उड़ना सिखाने का मतलब यह होता है कि अगर हम कोई चीज आपको पढ़ा रहे हैं तो हम आपको ऐसे पढ़ाएं कि आप चीजें खुद से कर पाओ। आज की डेट में जो मैंने यहां पर अब लिख दिया, अब आपसे अगर मैं पूछूं कि भैया नंबर ऑफ ईयर्स दे दूं और मैं कहूं कि आपकी जो कंपाउंडिंग है वो एवरी नाइन मंथ्स होगी, तो क्या आपको दिक्कत है? टेल मी। अगर कंपाउंडिंग एवरी नाइन मंथ हो और तीन साल का पीरियड दे दूं तो आपको दिक्कत होगी क्या? नहीं, वो भी कर लोगे आप, because now you know the process कि मुझे निकालना है कितनी नंबर ऑफ साइकिल्स हैं और मुझे निकालना है कि रेट क्या है एक साइकिल का। अगर ये दोनों चीजें मैंने निकाल ली तो it is a successive percentage change, I can write like this. Expression is not going to have any problem.
हाँ जी, ऑलराइट, फिर से एक्सप्लेन कर देता हूं ताकि किसी को तकलीफ ना हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है because this will make your life much easier. देखो मैंने क्या कहा कि एनुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर 24% था, एनुअल का मतलब एक साल के बाद आपको इंटरेस्ट प्रिंसिपल में जोड़ना है, 24% पर एनम रेट था, एक साल दो साल का पीरियड अगर क्वेश्चन में दिया हुआ है दो साल का पीरियड, तो मैंने कहा कि दो बार 24% हो गया क्योंकि एक साल का इंटरेस्ट 24 है, तो यहां ये 1.24 का होल स्क्वायर बना। जब मैं हाफ ईयरली कंपाउंडिंग में गया तो मैंने देखा कि छह महीने का इंटरेस्ट क्या है, तो आपने देखा कि 24 जो है एक साल का इंटरेस्ट है, 24 क्या है एक साल का इंटरेस्ट है, तो 12 दुन्ना 24, दो परसेंट, सॉरी मतलब जो है, छह महीने का निकालना है तो आपका आपने डिवाइड किया एक साल के पीरियड को दो पार्ट में तो 12% बना, और साइकिल कितनी हो गई चार हो गई, तो 1.12 की पावर 4 हो गया। ऐसे करके मैंने निकाल लिया। अब देखिए जो फ्रैक्शन डेज, थोड़ा यार शांत रहा करो, डेज इंक्लूड करो, थोड़ा कहते हैं ना समझदारी के साथ चलो, जल्दबाजी में कुछ नहीं होता। मैंने बोला यहाँ दवाई पीने मत आओ मेरे पास, टाइम देना पड़ेगा तुम्हें, ठीक है। If you give time you will understand everything, if you don't give time there will be huge problem. हाँ जी, चार महीने में 1.04 कैसे होगा सर? चार महीने का मतलब पहले निकालो कि हर चार महीने में इंटरेस्ट कितना लगेगा। आप कहोगे बारह महीने में 24% लगता है, तो चार महीने में 8% का इंटरेस्ट नहीं लगेगा? क्या बातें कर रहे हो? 1.08 इसलिए लिखा हुआ है यहां पर। क्लियर और नॉट? समझ में आ रहा है कि नहीं मेरी बात? तो जस्ट अंडरस्टैंड दिस प्रॉपरली। घर जाना, नए साल पे सबको happy new year happy new year मत बोलना, कुछ नहीं होता इससे कि सर बोलने से न्यू ईयर हैप्पी हो जाता है क्या? सीखना इसको बैठ के, है ना। Just go and learn it today. 1.03 की पावर 8 कौन लेके आ रहा है, कहां लेके आ रहे हो, क्यों लेके आ रहे हो, किस लिए लेके आ रहे हो, राइट? आपको देखना है उस साइकिल का कितना इंटरेस्ट है। इंटरेस्ट निकाला, इंटरेस्ट निकाल के नंबर ऑफ साइकिल्स देखी, पावर में कर दिया। अच्छा, अब जरा देखो ध्यान से, अब मैं आपको लेके जाता हूं आपके फॉर्मूलों के पास, और अब आपको पहली बार समझ में आएगा कि वो फॉर्मूले थे क्या। समझाता हूं आपको, ठीक है। देखो ध्यान से, फॉर्मूला देखो। फॉर्मूला कहता है कि P into one plus R by hundred to the power N, कहता है कि नहीं कहता है? और कहता है कि आर जो है वो है रेट परसेंट पर एनम बोलता है, और कहता है एन क्या है, नंबर ऑफ ईयर्स, ये भी बोलता है, नंबर ऑफ ईयर्स ये भी बोलता है। ऑलराइट, आपको समझ में आए तो सिंपल केस है भैया, आर परसेंट बढ़ रहा है हर साल, N number of years, N cycles लगेंगी, और हर साइकिल में चूंकि R percent rate of interest है, ये मल्टीप्लाइंग फैक्टर की पावर एन हो गया। There is no problem at all. Clear? Coming to the second case, जब वो बोलता है कि आपकी कंपाउंडिंग जो है हाफ ईयरली है, ध्यान से देखना, हाफ ईयरली कंपाउंडिंग है तो क्या होगा, ये आपकी एनुअल कंपाउंडिंग है, ये एनुअल है, ये आपकी हाफ ईयरली कंपाउंडिंग है। इसको जरा ध्यान से देखो। हाफ ईयरली कंपाउंडिंग में आप क्या कहोगे कि अगर आर आपका रेट परसेंट है पर एनम, ध्यान से देखना, अगर रेट परसेंट आपका पर एनम है आर परसेंट, तो मेरा एक क्वेश्चन है, मेरा एक क्वेश्चन है आपसे कि छह महीने का रेट क्या होगा? तो आप कहोगे छह महीने का जो रेट है वो हो जाएगा आधा, क्या ये आर बाई टू हो जाएगा? यस। अगर आर परसेंट आपका per annum rate of interest है तो फॉर सिक्स मंथ क्या ये, मतलब मैं बात वही कर रहा हूं कि एक साइकिल के लिए मेरा इंटरेस्ट कितना हो जाएगा? जब छह महीने की साइकिल है, एक साल का इंटरेस्ट अगर आर परसेंट है तो आर बाई टू हो जाएगा, डिवाइडेड बाई हंड्रेड, और नंबर ऑफ साइकिल्स कितनी हो जाएंगी अब एन ईयर्स में? अगर छह महीने के साइकिल्स को मैं काउंट करूंगा तो मेरे पास टू एन साइकिल्स होंगी। क्या फॉर्मूला आपने रटा था? यस। क्या रटने की जरूरत थी? नहीं, रटने की कोई आवश्यकता थी नहीं, पर लोगों ने रटा रटा के रटा रटा के सीआई को बदनाम कर रखा है। अरे पहले पीछे की कहानी पढ़ा दो, समझा दो बच्चों को, रटने की आवश्यकता ही नहीं है, क्या है वो जान जाएंगे और वो आगे भी लिख पाएंगे। एग्जाम में जब सवाल आया इतना शोर हुआ कि आठ महीने की कंपाउंडिंग आ गई। आप जाके मेरा वीडियो देखना, 2018 में हमने एक क्रैश कोर्स किया था, राइट, एक हमने क्रैश कोर्स किया था, उस क्रैश कोर्स में ही ये साइकिल का कॉन्सेप्ट मैं पढ़ा चुका हूं। This is not something new. I taught this at that time, the cycle concept, because that is the real understanding. अगर आपको रियल अंडरस्टैंडिंग है तो ये सब की जरूरत ही नहीं है। अच्छा, क्वार्टरली कंपाउंडिंग में तुमने क्या पढ़ा हुआ है? क्वार्टरली कंपाउंडिंग में तुमने ये पढ़ा हुआ है कि ये पी हो जाता है, और आपको पता है कि क्वार्टरली में क्या होता है, चार क्वार्टर्स होते हैं एक साल में, तो रेट अगर आर पर एनम है तो ये आर बाई फोर हो जाता है और यहां हंड्रेड हो जाएगा। और एन ईयर्स अगर हैं और एक ईयर को अगर मैंने चार टुकड़ों में बांटा है तो टोटल नंबर ऑफ वैल्यूज यहां कितनी आ जाएंगी, क्या ये फोर एन आ जाएगा? यस। क्या ये फॉर्मूला होता है? यस। अगर हमने कहा मंथली कंपाउंडिंग, आप कहोगे बनेगा इंटू वन प्लस पूरे साल का इंटरेस्ट आर है, ट्वेल्व पार्ट्स में डिवाइड करेंगे तो आर बाई ट्वेल्व हो गया, डिवाइडेड बाई हंड्रेड हो गया, और एक साल को अगर बारह टुकड़ों में बांट दिया तो एन साल कितने हो जाएंगे, बारह एन हो जाएगा। These are the formulas that you have mugged up throughout your life. हाँ जी, क्लियर और नॉट क्लियर? तो इसको रटने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं थी, आपने रटा, बहुत सालों तक इसको अपने साथ संजो के रखा, आज आपको पता चला कि अरे ये ऐसे लिख सकते थे। ठीक है, क्लियर और not? It's simple, it's very very damn simple once you understand the process. Clear? So compounding का जो शब्द है ना कि कंपाउंडिंग, उससे डरना मत, because it is nothing, it is nothing, it is simply. क्या साउंड का प्रॉब्लम कहां से आ गया? लोगों को दिक्कत आती है, बाद में लोग कहते हैं सब कुछ सही था। क्या दिक्कत है? अभी आ रही है सही बराबर? क्या प्रॉब्लम आ रही है जी साउंड की? यहां तो मुझे सब सही दिखाई दे रहा है, क्लियर है देखो।
हेलो, ओके, क्लियर? जो कुछ लोग कह रहे हैं नेक्स्ट चैप्टर ज्योमेट्री, आप पहले इसको सीखो। द प्रॉब्लम इज कि यू आर ऑलवेज या तो पीछे होते हो तुम या आगे होते हो, यहां होते ही नहीं हो। हाँ जी, यहां रहो अभी। अब आप ज्योमेट्री में जाने की बात करो, कंपाउंडर्स मजा नहीं आ रहा है क्या, या मैं अच्छा नहीं पढ़ा रहा हूं, क्या दिक्कत है? तो या तो तुम पीछे रहोगे पीछे के टॉपिक में, या आगे के टॉपिक में चले जाओगे। अरे यहां रहो पहले, पहले यहां रहो। कई लोगों को देखिए क्वार्टर क्लियर ही नहीं है, क्वार्टर करें 3 महीना होता है। अरे मैंने कहां मना किया कि क्वार्टर 3 महीना नहीं होता है भाई, लेकिन देर आर 4 3 मंथ्स स्लॉट एक साल में, इसलिए आर बाई फोर ओ फोर एन है, राइट? हाँ जी, चलें आगे बढ़ लें। ओके, अब देखो एक चीज बताएं क्या मुझे फॉर्मूलों से क्यों प्रॉब्लम होती है। फॉर्मूले में बहुत सारे केसेस होते हैं, इसलिए पीछे की अंडरस्टैंडिंग जरूरी होती है। मैं एक, एक प्रॉब-, मैं एक क्वेश्चन दे रहा हूं, राइट, और जरा आपको बताना है कि उसका एक्सप्रेशन क्या होगा। I am not interested in the final value but the expression. मैंने लेट से आपसे बोला कि प्रिंसिपल आपका, जो आपका प्रिंसिपल है that is equal to 10,000, that is equal to 10,000, और यहां पर मैंने आपके सामने लिखा है कि रेट जो है आपका, जो आपके सामने रेट है वो मैंने लिखा है 12% पर, पर, ठीक है। ये देखिए पीएसए का मतलब मेरा है पर semi annually, it's not annually. So rate of interest is 12% पर सेमी एनुअली। और मैं आपसे अमाउंट जानना चाहता हूं 2 इयर्स के बाद, और जो कंपाउंडिंग है, जो कंपाउंडिंग है वो क्या है, वो आपकी एक क्वार्टरली, क्वार्टरली कंपाउंडिंग को आप बोलते हो तिमाही, हिंदी में तिमाही बोलते हो, तिमाही कंपाउंडिंग आपने करी है, या त्रैमासिक, जो भी बोलना है बोल लो। हाँ जी करो जरा, और मुझे बस अमाउंट लिख के बता दो कि 2 साल के बाद अमाउंट क्या होगा। एक्सप्रेशन चाहिए मुझे, I don't, I am not interested in anything else. लिखो जरा, राइट इट प्लीज, लिखो लिखो लिखो। 10,000 इंटू समथिंग की पावर समथिंग आएगा, करो जरा। देवरंजन पढ़ो मत, बाकी सारे बवाल आपको जानने हैं ना कि फ्री क्लास क्यों चल रही है, पेड क्यों नहीं चल रहा है, पेड कब चलेगा, पेड करो तो पेड में दिक्कत है। आप लोग ये पॉलिटिशियन से कम थोड़े ना हो।
देखो मैंने बोला सिर्फ एक्सप्रेशन जानना है मुझे और कुछ नहीं जानना है। हाँ जी, time period 2 years, compounding quarterly, right. तो यहां पर जो वैल्यू देखिए आपकी आएगी वो क्या आएगी कि क्वार्टर में जाना है तो एक परसेंटेज आपको क्या दिया है पर सेमी एनुअली। सेमी एनुअली का मतलब क्या है, आपको 6 मंथ्स का इंटरेस्ट दिया हुआ है 12%। तो अगर वो आपको 12% दिया हुआ है, 6 मंथ का इंटरेस्ट अगर आपको 12% दिया हुआ है, तो एक क्वार्टर का इंटरेस्ट क्या होगा, इसका हाफ, यानी 1.06 बनाइए। 6% बनाना तो 1.06। और कितनी साइकिल्स हो गई आपकी 2 साल में? अगर मैं क्वार्टरली कंपाउंडिंग कर रहा हूं तो आई विल गेट 8 साइकिल्स। तो वैल्यू कितनी हो गई, इतनी हो गई। हुई या नहीं हुई? Yes, clear. That is how you will write easily. अब फॉर्मूले में प्रॉब्लम पता है क्या हो जाती है, देखो ध्यान से। अब ऐसा सवाल आया मान लिया, फॉर्मूला आपको पता है क्वार्टरली कंपाउंडिंग का कि P into one plus R by four, ये फॉर्मूला मैंने रटा नहीं है, जो आपने को अंडरस्टैंडिंग अभी दी है उससे आप लिख सकते हो, कोई चैलेंज नहीं है इसमें। अब जब ये क्वेश्चन में लोग फॉर्मूला लिखते हैं, right, the problem becomes with them कि यहां पर उनको ये रटना पड़ेगा कि आर जो है rate of interest per annum है। रटना ही नहीं पड़ने पड़ेगा, इनको हमेशा ध्यान भी होना चाहिए कि ये R rate of interest per annum है, ये उनको ध्यान होना चाहिए, 100% ध्यान होना चाहिए। एग्जाम में अक्सर rate of interest per annum आता है तो वो बार बार वैल्यू रखते रहते हैं और उनको आंसर मिल जाता है। लेकिन अगर क्वेश्चन ऐसा बना कि उसने हाफ ईयरली इंटरेस्ट दे रखा है और उनकी आदत खराब है, उन्होंने उठा के सीधे 12% उठा के यहां डाल दिया, धोखा हो गया कि नहीं? राइट, धोखा होगा या नहीं होगा? बहुत बड़ा धोखा हो जाएगा, क्योंकि जैसे उन्होंने उठा के 12 यहां डाला, ये 12/4 कर देगा 3, कहानी हो गई खत्म। तो that is why it is very important to understand कि what this R by four means. इसका मतलब है सिंपली उस साइकिल का इंटरेस्ट रेट, और ये हो गया number of cycle. Okay, clear और not? Are you getting my point और not? Okay, so that is, if you understand that, इस फॉर्मूला की नीड नहीं है, आप डायरेक्टली इसको लिख पाओगे। पावर 8 नहीं समझे, देखो घर जाके आज यही करना, मैंने फिर से बोला happy new year happy new year मत करना, सीखना इसको। 2 साल में कितने क्वार्टर्स होंगे यार? क्वार्टर्स अगर नहीं समझ में आ रहे हैं तो आपको ये समझ में आ रहा है कि बैंकिंग में जैसे कंपनियां होती हैं उनकी क्वार्टरली रिजल्ट आते हैं, है ना, तो वो क्वार्टर का मतलब होता है 3 महीना, ध्यान रखना। देखो कई लोग कंफ्यूजन क्या हो रहा है ना कि वो क्वार्टर लेंथ तो जानते हैं कि 3 महीना होता है, क्वार्टर अगर मंथ के टर्म में बात करोगे तो वो 3 महीना ही होता है, 3 मंथ्स। लेकिन ऐसे कितने क्वार्टर होते हैं एक साल में? तो एक साल में आपके क्वार्टर हो जाते हैं 4, 4 क्वार्टर्स।
ठीक है, तीन तीन महीने के चार क्वार्टर होते हैं, तो चार क्वार्टर अगर होंगे तो दो साल में कितने क्वार्टर्स हो जाएंगे? एट। वही हमारी है नंबर ऑफ साइकिल। समझ में आ रहा है ना? थोड़ा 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 देखो, तुरंत ही लोग कैलकुलेशन में पहुंच गए। देखिए प्रॉब्लम पता है आपके साथ, आप समझना चाहते ही नहीं हो, आपको चाहिए रिजल्ट। मैं फिर से बोल रहा हूं, ये क्वेश्चन नहीं बनाया है मैंने, मैं आपको अभी समझा रहा हूं। तो अब इसमें आया तो इसकी वैल्यू कैसे निकालोगे? अरे भाई सवाल आएगा तो कराऊंगा, क्या करना है कैसे करना है। मेरा इंटरेस्ट यहां पर यह नहीं है कि 1.06 की पावर 8 कितना होता है, that is not my interest at all. All right, my interest right now is that do you understand how to write the expression? If you understand that calculation is a separate thing, we will do it later, please. इतना ज्यादा उस पर फोकस मत करो कि अरे अब ये कैसे निकलेगा, ये कहां से होगा। मैं रैंडम वैल्यूज लिख के आपको समझा रहा हूं, क्षमा करें। अभी कोई अप्रोक्सीमेशन सिंप्लीफिकेशन ना सोचो, अभी बस सोचो कि ये एक्सप्रेशन ऐसे लिख रहे हैं, तुम्हारी अंडरस्टैंडिंग तो पहले बने कि कैसे इसको लिखते हैं। ठीक है, सवाल करेंगे, अगर मेरे को जल्दी होती तो कंपाउंड इंटरेस्ट एक दिन में खत्म होता। ठीक है, मुझे जल्दी नहीं है, आपको भी नहीं होनी चाहिए। समझा रहा हूं तो बढ़िया इत्मीनान से समझो। हाँ जी, अब देखिए एक चीज पे बात करेंगे थोड़ी देर के लिए। वो जो पीछे कॉन्सेप्ट है अभी मैंने बताया है आपको अच्छे से, हाफ ईयरली एनुअल कंपाउंडिंग, घर पे जाके टाइम देके समझ लेना अच्छे से, क्योंकि फिर मैं जो फ्रैक्शनल ईयर्स होते हैं कि, अ, मे बी जो है आपकी कंपाउंडिंग में पूरी साइकिल्स नहीं लग रही हैं तीन, बल्कि टू एंड हाफ साइकिल हैं या थ्री एंड हाफ साइकिल हैं, वो क्वेश्चंस भी आराम से मैं करवा दूंगा आगे। पहले आप पहले इसको समझो। चलें आगे बढ़े, ठीक है। अब जरा देखो सीआई और SI का डिफरेंस, सीआई और SI का डिफरेंस, और जब भी मैं ये डिफरेंस बोलूंगा, ये अब मैं इसलिए कराऊंगा क्योंकि अब मैं आपसे साल की बात नहीं करूंगा, मैं आपसे बात करूंगा साइकिल की। तो सीआई SI डिफरेंस में पहले लिख रहा हूं कि सीआई और SI का डिफरेंस जो है सीआई माइनस SI, और मैं यहां पर लिख रहा हूं एन साइकिल। एन साइकिल का मतलब समझ रहे हो? एन साइकिल का मतलब यह होता है कि कितनी साइकिल्स की बात कर रहा हूं, एक या दो। तो मैंने कहा अगर n is equal to one लिया तो पहली साइकिल में सीआई और SI का अंतर क्या होता है? जीरो, कोई अंतर नहीं होता है। फर्स्ट साइकिल का मतलब फर्स्ट परसेंटेज इंक्रीज सीआई पे और फर्स्ट परसेंटेज इंक्रीज SI पे। और ये जब केस में बात कर रहा हूं तो ये हम मान के चल रहे हैं कि इन दोनों के केस में प्रिंसिपल सेम है, रेट सेम है, ठीक है, और साथ ही साथ हम ये भी मान के चल रहे हैं कि जो टाइम पीरियड है ये भी सेम है, तभी कि हम डिस्कशन कर रहे हैं। तो जब हम बात कर रहे हैं कि एन साइकिल, तो पहले साइकिल में there is no difference between CI and SI, ठीक है। लेट से मैंने बात किया कि नंबर ऑफ साइकिल्स आपकी हो गई टू, अगर नंबर ऑफ साइकिल्स टू हो गई तो क्या सभी को एक बात समझ में आ रही है कि ये कुछ ऐसा हो जाएगा कि अगर हम कंपाउंड इंटरेस्ट की बात करेंगे तो ये आर परसेंट और आर परसेंट हो जाएगा, होगा या नहीं होगा? दो साइकिल, दो साइकिल, दो साइकिल्स कुछ भी हो सकती हैं। It can be two half yearly cycles, it can be two quarterly cycles, it can be two monthly cycles, it can be two yearly cycles. I am just using the word cycle, that means two steps, that's it. अगर ऐसे दो स्टेप्स हैं लेट से, और उन दो स्टेप्स में मैंने आपको बोला कि ये सीआई वाला केस है, अगर आप अपना फॉर्मूला अप्रोच भी लगाना चाहो, मुझे पता है इसका फॉर्मूला रट के बैठे हो तुम, तो नेट सीआई क्या होगा? R plus R plus two R by hundred. Percentage के टर्म में यही तो होता है, होता है या नहीं होता है? यही होता है, R plus R plus two R by hundred, this is what the value is. अगर मैं सीआई की बात करूं तो इसका आप बोल सकते हो कि यह है two R plus two R by hundred, sorry ये आर स्क्वायर होता है। देखो जैसे ही फार्मूला लिखता हूं कुछ ना कुछ गलती कर बैठता हूं मैं, क्योंकि मेरा दिमाग फार्मूलों में चलता ही नहीं है, कम ही चलता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका two R plus R square by hundred percentage. ये आपका नेट सीआई हो गया दो साल में, अगर आर परसेंट का इंटरेस्ट है और वो भी पॉजिटिव इंक्रीज है तो हुआ या नहीं हुआ? ऐसे आ जाएगा ये। क्लियर है सभी को? अब जरा एक बात बताओ यहां पर कि अगर ये सीआई हो गया दो साल का, ये हो गया आपका सीआई फॉर टू इयर्स, तो टू आर, टू इयर्स मतलब टू साइकिल्स, ध्यान रखना ये टू का मतलब टू साइकिल है, ईयर नहीं है। ये हो गया ऐसे, हुआ क्या नहीं हुआ? अब एक बताओ मुझे कि अगर मैं निकालता हूं C I minus S I for two cycles तो कैसे निकलेगा? आप कहोगे ये तो हो गया सी आई, एस आई कितना होगा टू साइकिल का? आर परसेंट से अगर दो बार लोगे ना तो टू आर परसेंट हो जाएगा। आर परसेंट से दो बार आपको कितना देगा? Two R percent. इन दोनों को माइनस करो तो ये टू आर और ये टू आर क्या हो गया? गायब हो गया, तो आपकी वैल्यू बचेगी R square by hundred percentage. मुझे पता है आपको रटा हुआ है, इसमें आपको कोई तकलीफ नहीं होगी, बट जो मेजर चेंज मैंने यहां पर किया है आपके अंडरस्टैंडिंग में वो ये किया है कि आपने अभी तक रटा होगा कि सीआई और एसआई का दो साल का अंतर आर स्क्वायर बाई हंड्रेड परसेंट होता है। ये आपने रटा होगा, मुझे पक्का पता है कि आपने रटा होगा सीआई और एसआई का दो साल का अंतर आर स्क्वायर बाई हंड्रेड परसेंट होता है। पर आज से ध्यान रखना, इट इज नॉट दो साल, इट इज टू साइकिल। वो दो साल कब हो जाएगा? जब आप कहोगे कि रेट परसेंट एनुअल है और आपका जो कंपाउंडिंग है वो भी एनुअल है, तब ये दो साल हो जाएगा। समझ रहे हो कि नहीं? समझाऊं फिर से इसको, मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, आपकी जो आधी अधूरी अंडरस्टैंडिंग है उसको कंप्लीट कर रहा हूं मैं। आपको पता लगा C I minus S I for two cycles is R square by hundred percent. Let me explain this to you. First cycle से क्या कोई अंतर आया? नहीं, लेकिन सेकंड साइकिल से अंतर आया। C I minus S I for two cycle is equal to R square by hundred percent. अच्छा एक चीज और मुझे पूछनी है, मैं यहां पर कुछ लिख रहा हूं, अगले पेज में लिखता हूं और आपसे पूछूंगा, जरा आप बताओ ट्रू है या फॉल्स है। मैं आपसे कह रहा हूं कि C I minus S I C I minus S I for two cycles, two cycles का मतलब पता है टोटल जो डिफरेंस है CI और SI का दो साइकिल का, is equal to C I minus S I for second cycle. ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है? गिवन कि प्रिंसिपल सेम है दोनों के लिए, CI SI में रेट भी सेम है और टाइम पीरियड तो ऑब्वियसली सेम है, मैं दो साइकिल की बात कर रहा हूं। ये दोनों के केस में अगर सेम है और मैं आपसे बोलूं कि CI और SI दो साइकिल्स का जो होता है that is equal to, that is equal to CI minus SI for second cycle, is it true और false? Tell me, it is true और फॉल्स? देखिए आर स्क्वायर अपॉन हंड्रेड का स्क्वायर जो बोल रहे हो ना, वो परसेंटेज का सिंबल लगा है ना उसके आगे, परसेंटेज का मतलब वन बाई हंड्रेड होता है, वो स्क्वायर हो जाएगा, टेंशन क्यों ले रहे हो? हाँ जी, क्लियर है कि ये ट्रू है? यस। ये ध्यान रखना कि पहले साइकिल से चूंकि कोई डिफरेंस नहीं आता है, पहले साइकिल से कोई डिफरेंस नहीं आता है, तो जो डिफरेंस आया वो कहां से आया? वो सेकंड साइकिल से ही आया। तो मैं ऐसे बोलूं कि C I minus S I for two cycles is equal to C I minus S I for second cycle, it is correct statement, not false भाई, ये ट्रू है। लेकिन अब जरा ये बताओ कि क्या ये भी ट्रू है? C I minus S I for three cycles is equal to C I minus S I for third cycle, is it true? बताना जरा, is it true? Okay, true और false? C I minus S I for three cycles is equal to C I and S I third cycle, this statement is false. क्यों फॉल्स है? क्योंकि देखो ऐसा है कि मैंने आपको बताया कि दो साइकिल्स से भी कुछ डिफरेंस आता है और थर्ड साइकिल से भी कुछ डिफरेंस आएगा, उन दोनों का जो कॉम्बिनेशन होगा वो होगा C I minus S I for three cycles. Therefore this is a wrong statement, but this is a right statement, ये ध्यान रखना है आपको। तो एग्जाम में सवाल ऐसे आ सकते हैं आपसे कि CI और SI का अंतर दो साइकिल का, एग्जाम में आपको साइकिल वर्ड नहीं मिलेगा, वो या तो बोलेंगे दो साल का या बोलेंगे एक साल का, वो साइकिल में कन्वर्ट करके आप देख सकते हो कि ये क्या पूछ रहे हैं। I will talk about that, but this is not true because three years का जो CI और SI है साइकिल का, that is not same as CI minus SI for third cycle. Coming to the next case, let me come to the next case now. अब देखिए जो मैं आपकी अंडरस्टैंडिंग बिल्ड करने की कोशिश कर रहा था, अभी फिर से वापस आता हूं कि CI minus SI for two cycles, या फिर C I minus S I for second cycle. ये दोनों चीजें एक हैं, ये समझ में आ गया सभी को, दे आर सेम थिंग। अब देखो इसका फर्क क्या है, कैसे साइकिल का मतलब हम ये जो फॉर्मूला अभी आप देख के आए हो कि R square by hundred percentage है, ठीक है, तो ये कैसे यूज करेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे, ध्यान रखना। इस फॉर्मूले को अगर आप रटते हो तो ध्यान रखना ये फॉर्मूला कब आया है, जब हमारा आर जो है वो है रेट परसेंट उस साइकिल का, ध्यान रखना R is rate percent of that cycle, then ये फॉर्मूला निकल के आता है। ये फॉर्मूला ऐसा जरूरत नहीं है इस फॉर्मूले की, मैं आपको अभी बिना फॉर्मूले के बता दूंगा, मैंने ऐसे लिखा है ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। देखो अब मेरा एक छोटा सवाल है, ध्यान से समझना। मैंने आपको लेट से बोला कि R is equal to, R is equal to मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया लेट से टेन परसेंटेज, ध्यान से समझना, टेन परसेंटेज दे दिया और वो भी मैंने आपको दे दिया पर एनम, ठीक है। और मैंने आपसे बोला कि टाइम पीरियड आपका है दो साल, टू इयर्स, जो कंपाउंडिंग है आपकी वो क्या है, एनुअल, लिख दिया मैंने क्या है कि कंपाउंडिंग आपने किया है एनुअल। तो आपसे पूछ रहा हूं कि बताओ C I minus S I दो साल का क्या होगा, C I minus S I दो साल का क्या होगा, टू इयर्स। अब ध्यान से देखो यहां पर जब आपने एनुअल कंपाउंडिंग करी तो दो साल में कितनी साइकिल्स बनी, दो साइकिल बनी, बनी या नहीं बनी, दो साल में दो साइकिल बनी। तो अगर दो साल में दो साइकिल बनी, राइट, मतलब यही केस है, दो केस, दो साल में दो साइकिल बनी तो यही वाला केस है। तो इसका मतलब यहां से अगर मैं निकालना चाहूं तो मैं सिंपल से कहूंगा आर स्क्वायर कितना हो गया हंड्रेड, हंड्रेड अपॉन हंड्रेड कितना हो गया वन परसेंटेज। और ये वन परसेंटेज किसका होता है, प्रिंसिपल का होता है, ध्यान रखना। ये जो R square by hundred percent निकलता है ये आपका प्रिंसिपल का होता है। तो मैं कैलकुलेट कर लूंगा जो भी होगा, I will calculate it from here, clear. Now the same question where you can have problem, इतना मेहनत मैंने क्यों करी है आपके लिए मैं आपको बता रहा हूं। लेट से यही क्वेश्चन आता है R is equal to ten percentage per annum, same question, देखना ध्यान से। और आपकी जो कंपाउंडिंग है वो आपने करी है हाफ ईयरली, हाफ ईयरली करी है लेट से, ध्यान से देखना। आर क्या हो गया आपका टेन परसेंट पर एनम हो गया और कंपाउंडिंग आपने करी है हाफ ईयरली। और मुझे ये जानना है कि C I minus S I one year का क्या होगा, गिवन that कि प्रिंसिपल आपका टेन थाउजेंड है। जरा निकाल के बताओ, देखते हैं कितना समझ पाए हो। अब जब ये सवाल आता है एग्जाम में अगर लेट से, और आपने फॉर्मूला रटा हुआ है, आप परेशान हो जाते, मैं आपको बता रहा हूं, आप परेशान हो जाते हैं। अब मैं पूछ रहा हूं कि जरा बताओ यहां पर ये वैल्यू क्या होगी। Rate interest ten percent per annum, C is compounding जो की गई है हाफ ईयरली, और मैं पूछ रहा हूं कि CI माइनस SI मुझे एक साल का चाहिए। अब अगर आपने फॉर्मूला ही ऐसे रट रखा है कि CI minus SI for two years is equal to R square by hundred percentage of P, तो क्या करोगे? जब फॉर्मूला तुम्हें ईयर में याद है और यहां एक ईयर का पूछ रहा है तो आप कहोगे कि अंतर ही नहीं होगा, नो डिफरेंस, और नंबर क्या मिलेगा? निगेटिव, राइट। लेकिन जैसे आपने इसको देखा, आपने कहा भैया हाफ ईयरली का मामला है, एक साल दो साइकिल, दो साइकिल हुआ कि नहीं हुआ? हाफ ईयरली एक साल यानी दो साइकिल, यानी CI minus SI for two, clear? यही तो हुआ, टू साइकिल वाला ही करना है। ये आर स्क्वायर बाई हंड्रेड परसेंट होता है, जहां पर आर उस साइकिल का, उस साइकिल का रेट परसेंट होता है। तो एक साइकिल का रेट परसेंट यहां कितना आएगा? दस परसेंट नहीं जी, पांच परसेंट आएगा। तो पांच परसेंट हो गया पच्चीस बटे सौ, यानी point two five percentage, point two five percentage आया। और किसका निकालना है? दस हजार का। तो दस हजार का एक परसेंट अगर निकालते हो तो कितना आएगा? सौ। दस हजार का एक परसेंट अगर सौ है और आपको उसका एक चौथाई चाहिए तो ये वैल्यू कितनी आ गई आपकी? पच्चीस रुपया। समझ में आया कि नहीं? Is it clear to you why you need to understand this in term of cycles? तो देखो एक चीज मैं आपको ये बता रहा हूं कि परसेंटेज से CISI में क्या चेंज आया है। चेंज ये आया है कि वहां जो परसेंटेज चेंज होता था वो टाइम डिपेंडेंट नहीं था, ठीक। यहां जो परसेंटेज चेंज आता है वो टाइम डिपेंडेंट है। तो वो टाइम डिपेंडेंट होने की वजह से कुछ नई नई चीजें बन गई कि तीन महीने में चेंज हुआ, कि चार महीने में चेंज हुआ, कि छह महीने में चेंज हुआ। Accordingly you got compounding cases. There is nothing new in CISI, nothing I tell you. कि वहां वो चेंज क्या था, उसमें हम टाइम सोचते नहीं थे, इमीडिएट चेंज। यहां वो टाइम लेके चेंज हो रहा है, उसकी वजह से पचास चीजें जुड़ गई। नथिंग न्यू यार, परसेंटेज चेंज के अलावा कुछ नहीं है। ये दिमाग में अगर तुम बिठा लो, मैं आपको बता रहा हूं कि CISI बहुत आसान हो जाएगा आपके। यही मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? That now you are having this clarity भैया CI minus SI one year निकालना कोई चैलेंजिंग काम नहीं, निकाल लूंगा मैं। अगर वन ईयर भी पूछ रहा है तो मैं साइकिल्स देखनी है। साइकिल्स का मतलब क्या हुआ? साइकिल्स का मतलब हो गया कि दो तीर लगने हैं। अगर दो साइकिल है तो दो तीर लगने हैं, और अगर दो तीर लगने हैं देन वही R square by hundred percent of P जाएगा। ठीक है, now let's go further, let's go further. इसका क्या क्या एप्लीकेशन हो सकता है ये थोड़ा समझ लो। देखो CI minus SI for two cycles, मैं साइकिल वर्ड यूज कर रहा हूं because depending on the data you know कि ये ईयरली है या हाफ ईयरली है, इसको समझो। अगर मैंने आपसे कहा कि लेट से आपको टेन परसेंट दिया है, रेट इंटरेस्ट टेन परसेंट दिया हुआ है पर साइकिल, पीसी का मतलब पर साइकिल, इट्स नॉट परसेंट. ऐसे शब्द आपको किताबों में नहीं मिलेंगे, पर साइकिल ये सब मैंने नाम रख दिया ताकि आपको मैं बेहतर समझा पाऊं। There nothing you will find in the book in this fashion. ठीक है, तो CI minus SI for two cycles मैंने लिख दिया कि अगर रेट परसेंट आपका टेन परसेंट पर साइकिल है, या आप यहां पर मैं ऐसे लिखता हूं, जो रेट है पर साइकिल वो मैंने यहां पर लिख दिया है, ठीक है। और मैं यहां पर आपको लिखना चाहता हूं कि C I minus S I दो साइकिल का कितना होगा फॉर टू साइकिल्स। तो देखो बहुत सिंपल है, अगर मैंने कहा कि यहां ये टेन परसेंट है तो आप इसको दो तरीके से निकाल सकते हो। आप सीधे सोचो कि यहां पर सी आई कितना होगा, दस परसेंटेज है, दो साइकिल्स अगर मेरे पास है तो सी आई कितना हुआ, दस दस बीस एक इक्कीस, ट्वेंटी वन परसेंट होता है। SI कितना है, बीस परसेंट, एक परसेंट हो गया, ठीक है। या फिर आप वही देख लो, आर स्क्वायर किया, सौ किया, बटे सौ से डिवाइड किया, एक परसेंट हो गया किसका, प्रिंसिपल का। कितना हो गया आपका, एक परसेंट हो गया प्रिंसिपल का। लेट से मैंने आपको बोला, लेट से मैंने आपको बोला कि ये वैल्यू आपकी पांच परसेंट है, मतलब एक साइकिल का रेट ऑफ इंटरेस्ट पांच परसेंट है, फाइव परसेंट है, तो ये वैल्यू कितनी निकलेगी, आपको पता है फाइव परसेंट दो बार कितना होता है सीआई, दस दशमलव दो पांच परसेंट होता है। और SI कितना होगा, पांच परसेंट से दो बार दस परसेंट, दोनों को माइनस किया तो पॉइंट टू फाइव, ऐसे डायरेक्ट निकल गया। या फिर आप फॉर्मूला लगा लो सीधे यहाँ पर, पांच का स्क्वायर किया पच्चीस, पच्चीस बटे सौ कितना हो गया, पॉइंट टू फाइव। तो फॉर्मूले भी अगर आपको पता है तो they should be verified through numbers so that आपको रटना ना पड़े, आसानी से पता है कि क्या है वो, I know it. Then मैंने कहा कि भाई ये फोर परसेंट ही है, आपने कहा अगर ये फोर परसेंट ही है तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, चार चौके सोलह बटे सौ, पॉइंट वन सिक्स परसेंट। आपने कहा कि ये वैल्यू मैंने लिया है बारह परसेंट, तो मैं कहूंगा बारह का स्क्वायर कितना हुआ, एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस बटे सौ कितना हो गया, वन पॉइंट फोर फोर परसेंट। हुआ कि नहीं हुआ? हुआ या नहीं हुआ? Yes, that's very simple, nothing complex in it. कोई कॉम्प्लेक्सिटी है तो बताओ। मतलब ये हो गया कि मैं सीआई SI का अंतर ना बिना समय दिए हुए I can easily figure it out. किसी को कोई भी तकलीफ है तो वो मुझसे बोले। ओके, ऑलराइट। अब देखो मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूं, ठीक है, और जरा देखते हैं कि कैसे उसको हम लोग लगाएंगे। I am going to give you a question और let's see how you all are going to solve it. Okay, let's say मैंने आपको ये बोला है, लेट्स से मैंने आपको ये बोला है कि प्रिंसिपल अमाउंट आपको दिया है मैंने ढाई हजार रुपए। This is the principal, try to understand. क्या प्रिंसिपल है आपका? पच्चीस सौ रुपए। Okay, that's the principal amount given to you. Alright, और मैं आपको ये बोल रहा हूं कि CI minus SI for one year, देखना ध्यान से, CI minus SI for one year is given to be twenty five point one one rupees. क्या दिखा है मैंने कि CI minus SI one year का twenty five point one one rupees है, और जो कंपाउंडिंग है वो आपकी है हाफ ईयरली। क्या लिखा मैंने कि कंपाउंडिंग जो है आपकी ये अर्धवार्षिक है, हाफ ईयरली है।
तो मुझे ये निकालना है कि जो रेट है आपका वो रेट क्या होगा पर सेमी एनुअली, ये वैल्यू बता दो मुझे क्या है। Solve it please. So principal is 2500, CI minus SI for 1 year is given to be 25.11 rupees. C यानी compounding has been done half yearly. Rate percent आपको निकालना है, लेकिन पर सेमी एनुअली निकालना है। सो परसेंटेज में वैल्यू बताओ क्या आ रही है, 10, 15, 17, 18, 20, 25 क्या आ रही है। ऑलराइट, फॉर्मूलों से भी देखो, मैं वही कह रहा हूं कि understanding, make sure that you don't go wrong unnecessarily. Formulas में 50 चीजें होती हैं, जानना पड़ता है कि क्या है क्या नहीं, तो फॉर्मूलों को सही से जानना जरूरी होता है। तो कई लोग कह रहे हैं 12%, कई लोग कह रहे हैं 4.4%। हाँ जी, तरह तरह के उत्तर आ रहे हैं, तरह तरह के उत्तर आ रहे हैं। फिर से लिखता हूं, देखो सी आई माइनस एस आई, फिर से लिख देता हूं मैं ताकि तकलीफ ना हो आपको। यहां पर मैंने लिखा था कि ये 25.11 रुपया है, और मैंने आपको बोला था कि यहां पर जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो 2500 रुपए दिए हुए हैं, और आपको ये दिया था कि जो कंपाउंडिंग है वो हाफ ईयरली है, अर्धवार्षिक कंपाउंडिंग किया गया है, हाफ एनुअली। ऑलराइट, मैंने आपसे रेट परसेंट पूछा था और वो भी पूछा था rate percent semi annually, पर सेमी एनुअली। यहां पर आपको वैल्यू लिखनी है, क्या होगी आर की वैल्यू। ऑलराइट, सो देखो ध्यान से इस क्वेश्चन को आप कैसे करोगे। आप कहोगे कि ये प्रिंसिपल है, है कि नहीं है, तो मैं कहूंगा कि ये जो वैल्यू है 25.11, ये कितना परसेंटेज है प्रिंसिपल का, ये निकालता हूं मैं, राइट। सो देखो जरा इसको ध्यान से देखो, कितना परसेंटेज प्रिंसिपल का अगर निकालना है आप, तो आप कहोगे 1 परसेंटेज प्रिंसिपल का कितना है, 25 है, तो ये क्लियरली क्या है, 1% है। पहले 25, देखो मैं इसको ब्रेक कर रहा हूं, मैं इसको ऐसे ब्रेक कर रहा हूं कि 25 प्लस 0.1 प्लस 0.01, अगर मैंने ऐसे किया तो ये वैल्यू कितनी है, ये 1% हो गया। अब जरा देखो इसको 0.1 को, 0.1 को ध्यान से देखना, अगर मैंने कहा कि ये वैल्यू मेरी 0.1 है, सो 0.1 क्या होगा कि आपको देखना पड़ेगा कि कितना परसेंटेज है। तो देखो ध्यान से, अगर मैं बात करूं 25 को ऐसे करूं मैं कि देखो ध्यान से, ये वैल्यू आपकी हो गई 1%, 0.1% आपका कितना होगा, ये वैल्यू आपकी होगी 2.5, और 0.01% क्या होगा, ये वैल्यू आपकी होगी 0.25। क्लियर और नॉट?
अब मुझे देखो ध्यान से यहां पर कि अगर मुझे निकालना है कि ये वैल्यू मुझे पॉइंट वन लेनी है, तो ये वैल्यू पॉइंट वन लेने के लिए मुझे पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये वैल्यू वन आएगी, पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई किया तो ये बनेगा पॉइंट जीरो फोर परसेंट, बनेगा कि नहीं बनेगा? यहां पर ये वैल्यू फिर कितनी हो जाएगी जो आपको यहां लिखी हुई है पॉइंट जीरो वन, सॉरी रुकिए रुकिए मैं इसको थोड़ा सा बेहतर समझाता हूं आपको। डेटा एक्चुअली मैंने गलत ले लिया इसलिए प्रॉब्लम आ रही है, बट फिर भी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं कि 25 तो आपका हो गया वन परसेंट, क्लियर। देन आपको देखना कि पॉइंट वन क्या होगा। आप कहोगे देखो चार गुना करोगे तो कितना बनेगा, सौ बनेगा। चार गुना करेंगे तो सौ बनेगा, लेकिन ये सौ नहीं है, सौ को आपने हजार से डिवाइड कर दिया, तो चार को भी आप डिवाइड करोगे तो एक्चुअली मेरा टारगेट था कि मैं वन पॉइंट फोर फोर बनाऊं, तो वो, वो डेटा मैंने गलत ले लिया, मैं डेटा सही कर देता हूं, है ना, ताकि जो अंडरस्टैंड कराना चाहता हूं वो आपको हो जाए। बाकी ऑप्शंस वाले क्वेश्चन जब आएंगे तो उसमें कई तरह के क्वेश्चंस भी आएंगे। ये मेरा टारगेट एक्चुअली था कुछ ऐसा, और एक मिनट एक मिनट रुकिए, ऐसा था कुछ, ठीक है, ऐसा लिखना था, बट मैं इसको 25.5 लिख गया था, ठीक है, अभी करेक्ट कर दिया मैंने, आप ट्राई करो। तो ये वैल्यू आपकी हो जाएगी 25 प्लस एक, लॉजिक समझो, बाकी तरह तरह के क्वेश्चन तो हम बाद में करेंगे। 25 1 0.1। अब देखो आप कहोगे कि 25 जो हुआ ये 1% हुआ, हुआ या नहीं हुआ? इसको जरा ध्यान से देखो, एक परसेंट अगर आपको आ, मिला कि जो 25 वैल्यू है तो मेरी 1% है। अब देखो ध्यान से 25 इंटू फोर करोगे आप तो आपको मिलेगा 100, मिलेगा नहीं मिलेगा? यानी चार परसेंटेज आपको क्या दे रहा है, 100, चार परसेंटेज आपको 100 दे रहा है, और मुझे निकालना है 1। डेटा एक्चुअली मैंने सही नहीं लिया, सॉरी, मतलब मैं क्रिएट कर रहा हूं डेटा और थोड़ा सा मुझसे मिस्टेक हो रही है, मैं इसको करेक्ट कर दे रहा हूं। आपको लॉजिक समझ में आ जाएगा क्वेश्चन कैसे फ्रेम होता है। मुझे निकालना है एक्चुअली 4%, तो मैंने आपसे यही कहा कि 1% की वैल्यू अगर मेरी आ रही है लेट से 25 और 4% की वैल्यू मेरी कितनी आ गई, 100 आ गई, तो मुझे बनाना है 0.4%, तो ये वैल्यू होगी आपकी 10 और प्लस एक आएगा। तो एक्चुअली मुझे ये लिखना था, मैंने थोड़ा मिस्टेक करी लिखने में, 25 10 और 1, ओके, कुछ ऐसा लिखना था, सॉरी डेटा के लिए मिस्टेक, क्योंकि मैं डेटा लेके नहीं आया हूं कुछ ऐसा, तो रैंडमली क्रिएट किया था, थोड़ी मिस्टेक हो गई थी। अब अब डेटा मैंने सही लिखा है, आप समझो, ठीक है। तो देखो टारगेट क्या है, मैं क्या समझाना चाह रहा हूं आपको वो आपको अभी समझ में आएगा कि देखो यहां जो वैल्यू दी हुई है, मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि क्वेश्चन दो तरीके से बनते हैं। पहला क्वेश्चन ऐसे बनेगा कि रेट परसेंटेज दिया है, उससे आपको सीआई और एसआई निकलवा लेगा। सीआई और एसआई निकलवाने के बाद आपको प्रिंसिपल अगर पता है तो आप सीधा बता दोगे ना कि भाई देखो 10 परसेंट मैंने रेट परसेंट लिया, फिर मैंने कहा सीआई और SI एक परसेंट हो गया, वन परसेंटेज ऑफ प्रिंसिपल मैं वैल्यू निकाल लूंगा कि कितना डिफरेंस है। पर कई बार क्वेश्चन ऐसे नहीं आएंगे, क्वेश्चन ऐसे आ सकते हैं कि आपको यहां पर यह दे दिया जाए, सीआई और SI दे दिया जाएगा, प्रिंसिपल दे दिया जाएगा और पूछेगा कि बताओ रेट परसेंट कितना है। तो मैं वही समझाने की आपको कोशिश कर रहा था कि ये वैल्यू 36 अगर है मान लिया, तो आप ये देखोगे कि भाई 2500 का ये कितना परसेंटेज है। क्लियर? 2500 का कितना परसेंट है? आप देखो ये है 25 प्लस 10 प्लस 1, ऐसा है कि नहीं है? यस। तो देखो 25 कितना है, एक परसेंट है, और ये वैल्यू आपकी कितना हुई, 0.4 परसेंट हुई, और ये वैल्यू कितनी हुई, 0.04 परसेंट हुई। तो ओवरऑल वैल्यू आपकी आ गई 1.44 percent. That is the value. Clear? 1.44 percent. Clear है सभी को? किसी को कोई तकलीफ है नहीं ना, है ना? जैसे ये वैल्यू आई, आपने कहा कि भैया सीआई और SI का अंतर, सीआई और SI का अंतर दो साइकिल का, दो साइकिल क्यों बोल रहा हूं जरा ध्यान से देखो, क्योंकि एक ईयर में हाफ ईयरली कंपाउंडिंग में दो साइकिल बनेंगे, तो ये बेसिकली दो साइकिल का डिफरेंस परसेंटेज के टर्म में 1.44 परसेंट आया। यहां से अगर रेट निकालना है तो रेट कैसे निकालते हो आप? यहां से यहां तक आने के लिए आप पहला काम क्या करते हो कि पहले आप रेट को स्क्वायर करके 100 से डिवाइड करते हो। अगर यहां से यहां आना है तो क्या करोगे? यहां से यहां आने के लिए आप ये करोगे कि या तो आप मेंटली विजुलाइज करो 1.44 परसेंट अगर ये वैल्यू आई तो मेंटली कैसे विजुलाइज करोगे? आप रिवर्स प्रोसेस करो। ये जो वैल्यू दी है इसको हमने, हमें कैसे मिला है? स्क्वायर करके 100 से डिवाइड करने पे। वापस जाते समय हम क्या करेंगे, पहले इसको 100 से मल्टीप्लाई करेंगे, कितना बनेगा 144, फिर इसका स्क्वायर रूट लेंगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी 12, तो ये वैल्यू कितनी होगी 12 परसेंट। क्लियर है नॉट? तो यूजुअली क्या होता है कि इन सवालों में आप फॉर्मूले यूज करते हो, आपको जरूरत नहीं है, आप प्रोसेस अंडरस्टैंड करो तो जो क्वेश्चंस होंगे, आप इवन जैसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करो थोड़ा सा क्लैरिटी के लिए अगर, तो आपको समझ में आएगा कि और ये जो वैल्यू आई है ये क्या आई है, सेमी एनुअल, यही पूछा था मैंने आपसे, उस साइकिल का इंटरेस्ट निकल के आ गया, पर semi annual rate of interest कितना होगा, 12 परसेंट होगा, because that's what I asked, this is a value from one cycle. Clear, the value from one cycle. अब देखो एक चीज आपको अंडरस्टैंड करनी है यहां पर कि सीआई और SI को अगर आपको इंप्रूव करना है तो I am telling you one thing, you need to relate it with percentage, percentage as much as possible, right? अभी क्या होता है कि आप सीआई और SI को एक डिस्कनेक्टेड चैप्टर की तरह देखते हो, it's a disconnected chapter with its own formulas, और वो फॉर्मूले आप लगाते हो और अननेसेसरी उसमें झूलते रहते हो, परेशान रहते हो। अगर आप इसको हर चीज में परसेंटेज से कनेक्ट करोगे तो बस परसेंटेज में टाइम लगा दिया गया है और बन गया सीआईएसआई।
Okay, so percentage change with time is CISI, nothing else. तो हम इसको थोड़ा सा जो प्रॉब्लम है आपको कंपाउंडिंग में, साइकिल्स में, that's what I am trying to explain, right, through this process. ठीक है, अभी देखिए मैं आपको कोई प्रॉब्लम्स नहीं देने वाला हूं because that does not make much sense कि मैं आपको कोई प्रॉब्लम दूं। अभी मैं कराऊंगा प्रॉब्लम अगली क्लास में। अभी आप पहले इन सारी चीजों को ना अच्छे से समझ के फिर क्लास में आना। ठीक है, मैं आपको बार बार यही बोल रहा हूं कि देखिए मैं मानता हूं कि आपने ये चैप्टर सीखा होगा, 50 तरीके से देखे होंगे, शॉर्टकट्स देखे होंगे, but I tell you don't have clarity, that's what I am giving you, right? So and when you need clarity it can not happen in one day, it can not happen in one day. That's why I am going slower. I took 13 percentage classes, I took 12 classes of profit and loss. CISI will also take some time, right? Clear? हाँ जी, तो क्वेश्चंस भी होंगे, पहले टॉपिक में कराएं तो अभी क्यों नहीं कराएंगे, लेकिन कहते ना कि एक ही दिन में मैं आपको मैराथन नहीं दौड़ा सकता हूं, not in a day, right? It there is a process, तो प्रोसेस के साथ ही आपको चलना पड़ेगा। 10 को इतना स्पीड में 0.4% कैसे लिख दिया, क्योंकि 100 कितना होगा, 4% होगा। हाँ जी, तो 10 कितना होगा, 0.4% होगा, राइट? क्लियर? पीडीएफ अभी इसकी क्या लोगे, अभी तो जब क्वेश्चंस होंगे तो पीडीएफ मिलेगी आपको। हाँ जी, और कुछ बातें करनी है तो बताओ, क्लास तो हो गई आपकी। Alright, so keep following, uh, things properly, and, and again I am saying, right, it's not a crash course, so इसको आप क्रैश कोर्स की तरह मत लो कि अभी एक दिन में मेरा टॉपिक खत्म हो जाएगा, क्योंकि वो तो बहुत लोग करा रहे हैं यूट्यूब पे, मुझे नहीं लगता उसकी जरूरत है कि आपको मैं क्रैश कोर्स करा के टॉपिक खत्म करूं, right? Clear? I am giving you understanding which will be help, helping you out throughout your life to learn maths in a very different way. That's what I am doing in every chapter. If you see, कुछ नया तरीका, नए तरीके से चीजें एक्सप्लेन करना, अंडरस्टैंड कराना आपको, यही मेरा टारगेट है। ओके, कोई करा इसमें सेमी एनुअल रेट आधी क्यों नहीं हुई? भाई जी आप साइकिल आर क्या होता है, उस साइकिल का रेट परसेंट, यहां साइकिल ही 6 महीने की है। मैंने कहा था ना कि पुराना ज्ञान बीच में मत लाओ, जहां पुराना ज्ञान बीच में लाओगे फंस जाओगे। ये साइकिल कितनी महीने की है, 6 महीने की, तो जो रेट निकला वो 6 महीने का ही निकला। हाँ जी, हिंदी देखिए, हिंदी सत्येंद्र मुझे नहीं लगता कि मैं खराब बोल रहा हूं कि आप हिंदी में होकर समझ नहीं सकते हो। हाँ जी, ऐसा मत बोलो, मैं हिंदी में बोल रहा हूं, हिंदी में बोल रहा हूं, इसका मतलब मैं आपसे ही कम्युनिकेट करना चाहता हूं, बट अब जैसे साइकिल की हिंदी मुझे नहीं पता क्या होती है, राइट? ऑलराइट, अब हाफ एनुअली को बार बार अगर बोलूंगा अर्धवार्षिक, मुझे नहीं लगता इसकी जरूरत है। So I don't think it's a problem to convert, ऐसा कुछ मैं इंग्लिश यूज ही नहीं करता हूं यार, ठीक है, छोटी छोटी बातें करता हूं। ओके ओके, SSC CGL तक एंड हो जाएगा। चंदन, मैंने फिर से बोला कि देखिए दो चीजें हैं, आप मेरा इंटेंशन चेक करो कि मैं आपको हफ्ते में कितने दिन पढ़ा रहा हूं। लास्ट वीक में तो मुझे लग रहा है कि ऑलमोस्ट सारे दिन पढ़ाया मैंने आपको, उसके पहले भी सारे दिन पढ़ाया, क्लियर और नॉट? अभी भी आज आया, छुट्टी थी तब भी आया। तो इंटेंशन आपको समझ में आ रहा है कि मेरा मन है कि मैं आपको पढ़ाऊं। अब मैंने फिर से बोला कि ये सब चीज़ों में मत पढ़ो कि syllabus खत्म हो जाएगा, कितना हो जाएगा। यार मैं रोज पढ़ाऊंगा तो जितना हो पाएगा उतना मैं करूंगा, ठीक है, that's what I am saying, ठीक है। मैंने आपको तीन दिन का कमिटमेंट किया था वीक, मैं कितने दिन आता हूँ? पांच दिन छह दिन आ रहा हूँ लाइव, राइट। तो I my intention is to teach you, right. जितना हो जाएगा पूरी कोशिश मैं भी करूंगा कि जितना हो सकता है आपको करके दे दूं, है ना, ठीक है। तो उसमें अभी मत जाओ यार, सीखते रहो बस आप लोग, ठीक है। ओके, बाकी चीजें सब हो जाएंगी, आप परेशान मत हो, अभी बहुत सवाल होंगे, एक ही दिन में सब नहीं होता यार, परेशान ना करो। हाँ जी, अब देखो क्या है ना कि टेस्ट सीरीज का नाम यार मैं टॉपर से पूछता हूँ, नहीं बताते वो लोग, कुछ लोग बताते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि मैं नाम नहीं लूंगा, तो मैं क्या करूं, मैं उनसे पूछता हूं, कुछ लोगों ने नाम भी लिया, इसका कोई डेफिनेट आंसर नहीं है। No test series is perfect, ठीक है, right. There are some plus and minus in every test series, buy any two of them, three of them, जितना तुम्हारी कैपेसिटी अलाउ करती है, और दो ज्यादा ये नहीं, there is no best. आप इसके लिए वेट मत करो कि यार कौन सी टेस्ट सीरीज बेस्ट है, सर बोल देंगे उसको ज्वाइन कर देंगे, दस दिन बाद हमारी भी टेस्ट सीरीज आएगी, मैं नहीं बोलूंगा कि वो बेस्ट है, मैं आपको बता रहा हूं। What I am trying to tell you, every test series में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं, कोई परफेक्ट नहीं होता है टेस्ट सीरीज, है ना। तो you just join two of them, three of them as per your capacity. सारी टेस्ट सीरीज सस्ती हैं, तो दो ना, क्या करना है तुम्हें, इतना दिमाग नहीं लगाना कि आप महीना भर इसमें लगा दो कि बेस्ट टेस्ट सीरीज कौन सी है। अरे उस एक महीने में दस तो टेस्ट दे दो आप। हाँ जी, ऑलराइट, चलो अभी नया साल है, दो बातें बोल दो ना, लोग कहोगे कि कितना मनहूस टीचर है, आया और नए साल के बारे में कुछ बोला ही नहीं, ठीक है। तो मैं इसलिए बोल दे रहा हूं। देखो ऐसा है कि uh, मेरा ये था कि मैं आके आपको पहले आज क्लास दूं, that was very important. मैं भी चाहता कि साल का नया नया साल है, ऑफिस बंद थी तब भी इसीलिए आया था, because I wanted to teach on this day one. I really like teaching, that's my passion. Alright, although there are many other passions but teaching is one of them, है ना। सो देखो एक चीज मैं आपको बता रहा हूं कि साल आते हैं जाते हैं, साल बदलते रहते हैं, एक दिन का जोश होता है, कुछ रेजोल्यूशंस होते हैं, फिर कुछ नहीं होता है। But why this day is important, ये दिन इंपॉर्टेंट इसलिए होता है कि जब सारी तरफ एक नए साल का माहौल होता है तो ये इंपॉर्टेंट इसलिए होता है कि ऐसा लगता है कि कुछ नया होने वाला है, राइट। It's like कि जो भी बुरी चीजें हुई पीछे या जो भी हुआ, अब हम हमको एक चेंज करने का मौका मिल रहा है, ऐसा लगता है कि कुछ चेंज हो रहा है, क्लियर? वरना क्या चेंज हुआ? कल भी जिस टाइम पे सनराइज हुआ था ऑलमोस्ट उसी टाइम पे सनराइज आज भी हुआ है। So so definitely there is no big change. But हाँ, जब डेट बदला, एक साल 2020 19 से 20 हुआ है, वो साल में एक बार ऐसा होता है, 365 दिन लंबा पीरियड होता है। It's like a new beginning. So for many people वो लोग ऐसे कहते हैं कि पिछला साल अच्छा नहीं था लेकिन इस साल अच्छा करेंगे। तो इसेंशियली आप कह सकते हो ना कि ये भी टाइम की एक साइकिल है। देखो मैं मैथमेटिक्स की बात कर रहा हूं, ये भी टाइम की एक साइकिल है एक साल की, कि एक साल के बाद लोगों को ऐसा लगता है कि नाउ फिर से एक मौका है चेंज करने का, जो कुछ खराब चीजें हुई हैं इस साल हम बदलेंगे, कि पिछला साइकिल खराब गया तो इस साइकिल में कुछ अच्छा कर लो, right. So I am just saying take today's day out, not on Facebook wishing everyone happy new year, happy new year, happy new year. सब लोग यही करते हैं और आप सबको दिन भर सुनते रहोगे, पूरा दिन बर्बाद कर दोगे। Don't do it, ठीक है। मैं आपको बताऊं, सुबह से मैंने किसी को हैप्पी न्यू ईयर नहीं बोला है। मैसेजेस पड़े होंगे बहुत सारे, मैं आज खोलूंगा भी नहीं, कल खोलूंगा, ठीक है। What is more important today कि ठीक है, जितने लोगों को सुबह एक बार फेसबुक में जाके लिख दिया, अब हट जाओ वहां से, अब सबका देखो मत कि सबने क्या किया आज, या तो जाके कुछ करो, थोड़ा मस्ती कर लो यार आज के दिन, या फिर चुपचाप बैठ के सोचो कि क्या आपके गोल्स हैं इस साल के, what you want to do this year, उस पर काम करो। यहां लोगों को दिन भर विश करते रहने से ना पूरा दिन बर्बाद हो जाएगा, और आज का दिन खास है, बर्बाद मत करो, ठीक है। सो मैं वही बता रहा हूं आपको कि मैंने आपकी क्लास ली, अभी मैं भी जा रहा हूं, फिर मैं लोगों को विश करता हुआ नहीं फिरूंगा happy new year, happy new year, happy new year, doesn't make sense ना। कुछ काम की चीजें करेंगे आज, right. Okay, so just do something meaningful. जिन लोग, जो लोग को आप पसंद करते हो उनके साथ थोड़ा Instagram Facebook पे नहीं बल्कि एक्चुअल में टाइम बिताओ, साथ में बैठो, थोड़ा मस्ती करो, शहर में जाके घूमो। That is the way to celebrate. और थोड़ा सा टाइम निकाल के ये सोचना कि इस साल क्या चीजें हैं जो आप करना चाहते हो, राइट, क्या आपके एक्शन प्लान्स होंगे, कैसे उनको करोगे। तो it's like a fresh cycle, it's like a fresh cycle. तो इस नई साइकिल में कुछ कोशिश करो कि जो चीजें पुरानी अच्छी नहीं हुई उनको आप अच्छा करने की कोशिश करो, right, all right. And mark my words, ठीक है, दिन भर ये मत करना happy new year happy new year, क्योंकि इससे क्या होगा ना कि आपका दिन खराब हो जाएगा, ठीक है, वो मत करो, थोड़ा सा टाइम अपने लिए निकाला करो। हाँ जा, हाँ जी, चलें, see you tomorrow, bye bye, thank you so much.